अब हमने रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी है और अब हम शुरू करेंगे इसको। आई होप आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, Semiconductor दिख रहा है सब बच्चों को? चैट पे बताते रहिए। ओके, तो सभी को आज कितने बजे उठे आप लोग, एक बार कमेंट करके बताइए कितने बजे उठे आप। और ध्रुवा को मैं देख रहा था, ध्रुवा तो अभी नाश्ता कर रहा था। पाँच बजे उठे हो साहिल, पाँच बजे उठ जाते हो सब, क्या बात है। साढ़े नौ श्रेया उठी है, वाह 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 वाह, साढ़े नौ, यानी कि रात लेट तक पड़ी है। स्वप्ना पाँच बजे, चारू सात बजे, आर्यन, नुपुर आठ बजे, आठ बजे, पाँच बजे। जो पाँच बजे वाले बच्चे हैं, बड़ा अच्छा लग रहा है मुझे कि आज भी हमारे बच्चे पाँच बजे उठते हैं। रमन शर्मा, हसनत, रमन शर्मा दस बजे उठा है, पूजा शेखर नौ बजे उठी है, बहुत लेट है तो कोई बात नहीं। अच्छा, रात कितने बजे सोए थे ये भी बता दो। जयेश तो अभी उठा है। चाय सबने पी ली? कौन बच्चे ऐसे थे जो रात को दो बजे, सॉरी बारह बजे के बाद सोए? दो बजे, पांच बजे, दो ए एम, ओ माय गॉड। चलिए अच्छी बात है। अच्छा, आप जागकर पढ़ाई कर रहे थे या कुछ और कर रहे थे, ये बता दो। पढ़ाई। अच्छा, पढ़ाई कर रहे थे तो क्या सब्जेक्ट पढ़ रहे थे ये बता दो। पबजी कौन खेल रहा था ये? रमन शर्मा पबजी खेल रहा था। अच्छा ठीक है, अच्छी बात है, पबजी भी कोई बुरी बात नहीं है। क्या सब्जेक्ट पढ़ा आपने रात? Physics, nuclei, physics, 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 Charu, okay, dual nature, wave optics, physics. चलिए अच्छी बात है कि आप फिजिक्स पढ़ रहे हैं। वेव खत्म कर दिया अच्छे से और रे शुरू कर दिया। पूजा शेखर, ये कॉन्फिडेंस चाहिए मुझे, अभी मत खोलिए इसको, करेंगे रहने दीजिए, ये कॉन्फिडेंस चाहिए मुझे। बहुत बढ़िया। आप हिंदी के वो डाल दीजिए, हिंदी का गेस पेपर डाल दीजिए, वन प्लस वो रखा हुआ। टेंथ क्लास का हिंदी का गेस पेपर फ्री है और आपके घर में कोई दसवीं का बच्चा हो तो अभी टेलीग्राम चैनल पर और हमारा जो टीम है, हमारी टीम वो डालने वाली है हिंदी ए और हिंदी बी के दोनों गेस पेपर। आपको तो पता ही होगा हिंदी ए और हिंदी बी होती है, ये पता है सबको? तो टेंथ का पेपर कल है हिंदी का, और अभी हम थोड़ी देर में डाल रहे हैं, पाँच मिनट में। तो आपके घर में कोई भी बच्चा हो उसको आप भेज सकते हैं, रिश्तेदारी में, मौसी का लड़का, बुआ का लड़का, तो भेज देना, सबका फायदा हो जाएगा।
चलो शुरू करते हैं। Semiconductor क्या होते हैं, कौन बच्चा बताएगा मुझे? What do you mean by semiconductor? Anybody by chats, या जो बोलकर बताना चाहता है वो हाथ खड़ा कर सकता है, मैं इनवाइट कर लूँगा उसको। मुझे वीडियो क्यों दिख रही है सब बच्चों की? बच्चों वीडियो ऑन करोगे तभी मैं देख पाऊँगा आपको कि आपने हाथ खड़ा कर रखा है नहीं कर रखा है। सब बच्चे वीडियो ऑन कर लीजिए अपनी अपनी। तो दो तरह के बेसिकली चीजें होती हैं। हसनत का मैं माइक ऑफ ऑन कर रहा हूँ। हसनत, आपका कैमरा अगर ऑन नहीं होगा तो मैं इनवाइट नहीं करूँगा आपको। मैं स्वप्निल दुबे को ऑन कर लेता हूँ। स्वप्निल आप बताइए,
Sir, conductivity between conductor and insulator.
बताइए Insulator क्या होते हैं,
Sir, uh, insulators are the, are the devices which do not uh, let uh, electricity to get past easily through them.
क्यों ऐसा क्या होता है उनके अंदर कि वो इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होने देते?
Because, uh, sir, uh, because uh, since they have uh, uh, low low resistivity, that's why.
असल में और कोई बच्चा बताना चाहता है इंसुलेटर क्यों नहीं इलेक्ट्रिसिटी पास करते? और कोई बच्चा? नुपुर, नुपुर को मैं अनम्यूट कर रहा हूँ, नुपुर बताएँगे अब।
Sir, because so because there is no valence electron in the conduction band.
थोड़ी सी गलती हो गई आपसे Nupur. They don't have free electrons basically, उनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होते, ताकि वो, देखो एक बात सोचिए कि अगर आप एटम की बात करते हो, एटम में क्या होता है बच्चों, न्यूक्लियस होती है पॉजिटिव चार्ज, ये तो आपको पता होगा कि एटम में न्यूक्लियस पॉजिटिव चार्ज होती है।
Sorry, sir.
ये बात कितने बच्चों को पता थी? सभी एटम में न्यूक्लियस क्या होती है? Positive charge. रमन शर्मा को हटाओ भाई, रमन शर्मा ने फिर कर दिया। रमन शर्मा ये कौन लाता है इसको? एक मिनट, को किसका दोस्त है रमन शर्मा? किसने एडिट, एडिट एडमिट किया इसको?
देखो बच्चों, ये एटम है, एटम का चार्ज होता है पॉजिटिव, और यहाँ पर सब बच्चे ध्यान देंगे, ये हैं इलेक्ट्रॉन्स जो कि बाहर चक्कर लगा रहे हैं माइनस का। अब अगर इलेक्ट्रॉन को कंडक्टिविटी करनी है तो उनको घर छोड़कर जाना पड़ेगा अपना घर, मतलब न्यूक्लियस। न्यूक्लियस का चार्ज होता है पॉजिटिव। तो आपको तो इतना पता होगा कि घर में अगर आपको कुछ बनना है तो आपको अपना घर छोड़ना पड़ेगा। ये बात तो आप मानते होंगे ना, घर छोड़ना पड़ेगा आपको। घर में रह रहे तो आप तरक्की नहीं कर सकते। लेकिन आपकी मम्मी कहती है कि नहीं बच्चे आप बाहर मत जाओ, नहीं ब-, बेटा आप बाहर मत जाओ, आप मेरे अकेले ही बच्चे हो या आप मेरी अकेली बेटी हो, मैं नहीं चाहती आप बाहर जाओ, हॉस्टल जाओ। मान लेते हैं नूपुर का सिलेक्शन हो जाता है किसी अच्छे कॉलेज में और नूपुर बाहर जाना चाहती है, बट उसके मम्मी पापा बहुत प्यार करते हैं और वो कहते हैं बेटा नहीं आप यहीं रह लो, इसी शहर में रहो, हम आपको नहीं भेज सकते, हम आपके बिना नहीं रह सकते। तो क्या नूपुर तरक्की कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। क्या नूपुर कंडक्शन कर पाएगी तरक्की का अपने परिवार के अंदर? नहीं कर पाएगी। इसी तरह ऐसे इलेक्ट्रॉन्स जो एटम के साथ अटैच रहते हैं न्यूक्लियस के साथ, they can't conduct electricity. We need electrons which are far from the nucleus. जैसे जो बच्चे हॉस्टल में रहते हैं बचपन से, वो ज़्यादा मेंटली स्ट्रांग बन जाते हैं, अ, बजाय उस बच्चों के जो माँ बाप के पास रहते हैं। जनरली हर केस में तो नहीं होता। जैसे मैं तो घर से बाहर ही रहा हमेशा, अ, थर्ड क्लास से लेकर ट्वेल्थ तक मैं घर में ही नहीं रहा अपने। तो ऐसे लोग थोड़े से स्ट्रोंग हो जाते हैं मेंटली, क्योंकि उनको हर तरह की स्थिति का सामना करना आता है। तो ऐसे इलेक्ट्रॉन जो न्यूक्लियस से दूर रहते हैं, फोर्स का फॉर्मूला होता है one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square, यानी कि F is inversely proportional to one upon R square. तो बच्चों इस केस के हिसाब से जब डिस्टेंस बढ़ेगा तो फोर्स कम हो जाएगा। ये बात कितने बच्चों को पता है? हैंड रेज करिए अपने। कितने बच्चों को ये बात पता है कि डिस्टेंस बढ़ने से फोर्स कम हो जाता है? सारे बच्चे हैंड रेज नहीं कर रहे हैं। डिस्टेंस बढ़ेगा तो फोर्स कम हो जाएगा। तो बच्चों ये इलेक्ट्रॉन का फोर्स कम हो जाएगा और इस इलेक्ट्रॉन का फोर्स ज्यादा होगा। ये वाला इलेक्ट्रॉन ए और ये वाला इलेक्ट्रॉन बी। तो आप मुझे कमेंट करके बताएँगे ए या बी में से कौन बच्चा, कौन इलेक्ट्रॉन बनेगा ज्यादा अच्छा कंडक्टर। कमेंट करके बताइए ए और बी में से। Which is free electron? A answer कौन दे रहा है? बिना सोचे समझे ए दे रहे हो। ए ये है बच्चों, ए न्यूक्लियस के पास है, इसके ऊपर ज्यादा फोर्स लगा हुआ है। It can't be a free electron, क्योंकि ये तो न्यूक्लियस के साथ अटैच्ड है। फ्री इलेक्ट्रॉन वो होता है जो न्यूक्लियस से दूर रहे। तो क्या आंसर आएगा? B answer. सब बच्चे बी आंसर दो।
और कोशिश करिए कि आपका कैमरा हिले नहीं, कैमरा फिक्स रहेगा। क्लियर हो गया सबका? कोई दिक्कत तो नहीं किसी को भी? अब आगे चलें, चलिए। आपकी चैट मुझे दिख रही है और सब बच्चे अगर पार्टिसिपेट करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा मुझे। आज इस चैप्टर को फोड़ेंगे। अब आगे चलते हैं। अब आपको बड़ी स्क्रीन पे दिखेगा, सात नंबर का चैप्टर आएगा। दो तरह के मटेरियल होते हैं, दो तरह के मटेरियल होते हैं। और बच्चों आपको ये पता होगा कि ये जो मटेरियल होते हैं इनको मैंने आपको बताया था conductors, conductor, insulator, semiconductor. Conductor का एग्जाम्पल दीजिए अपने घर में, अपने घर में कंडक्टर का एग्जाम्पल चैट के थ्रू। इंसुलेटर का एग्जाम्पल दीजिए अपने घर में, और सेमीकंडक्टर का एग्जाम्पल दीजिए अपने घर में चैट के through. Heater, cone iron, LED, Pooja Shekhar, plastic, fridge, Sania चुक गोल्ड, क्या बात है सानिया, गोल्ड। सानिया का निशाना गोल्ड पे है सीधा, सानिया को गोल्ड पसंद है। अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है। रबड़ इंसुलेटर होती है, गोल्ड कंडक्टर होता है। अच्छा एक बात बताइए, कंडक्टर की बात चल रही है तो मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, सब बच्चे बताना, gold, silver, copper, iron, A B C D, इनमें सबसे अच्छा कंडक्टर कौन है? सबसे अच्छा, सबसे प्यारा अच्छा कंडक्टर कौन है? जल्दी बता दो। कॉपर निहारिका कह रही है, अंतरिक्ष गोल्ड कह रहा है, यश व्यास सी कह रहा है, स्पर्श सिंगला, लक्ष्य स्वप्ना, रमन, रोहित शर्मा, अंशराज, नुपुर, चारू, रोहित, शिवेक, उदिता, शिवम, आदिबा, हेलो आदिबा, सलाम वालेकुम, हसनत, मोहर सिंह, कैसे हो मोहर सिंह भाई, साहिल, चारू। आपके क्लास के सबसे ज्यादा डिसिप्लिन बच्चों में एक बच्चा है मोहर सिंह। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, इन सब में सबसे अच्छा कंडक्टर है gold and silver, gold and silver. अब आप लोग मुझे गूगल करके बताओ कि इनमें से भी, चलो गूगल मत करो, आप मोबाइल पे होंगे अभी, क्लास मोबाइल से लेते हो लैपटॉप से लेते हो?
क्लास मोबाइल से ले रहे हो लैपटॉप से? लैपटॉप से। अगर हो सके तो लैपटॉप से लिया करो, क्योंकि लैपटॉप पे ज्यादा अच्छा पढ़ सकते हो आप। क्या हुआ नुपुर, परेशान लग रही हो आज? मम्मी ने डांटा? एक मिनट आपको अनम्यूट करता हूँ। क्या हुआ?
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं, कुछ नहीं हुआ है सर।
एग्जाम, एग्जाम का डर लग रहा है?
हाँ सर।
अच्छा होगा आपका पेपर, चिंता मत करिए। कहाँ रहते हो आप नुपुर?
सर जमालपुर बिहार।
अ, बिहार में कहाँ पर?
सर जमालपुर मुंगेर।
पटना से कितना दूर है?
सर पटना से ट्रेन से पाँच से छः घंटा लगता है।
पटना गई हो आप कभी?
हाँ सर।
क्या करना चाहती हो आगे चल के?
सर मेडिकल लाइन में जाना है।
वैसे जैसे मैं, मैंने बताया था कि मैं फेस रीडर हूँ, तो आपके फेस से मुझे ऐसा लगता है आप कुछ बड़ा करोगे लाइफ में। आपके अंदर बहुत वो है, एक ड्रीम, मतलब आपके अंदर कुछ आग सी है कि हाँ मैं कुछ फोड़ूँगी, लेकिन आप हिम्मत मत हारना, दिक-, दिक्कतें आएँगी, ठीक है? हिम्मतें मत हारना बेटा। ऐसी प्रॉब्लम आएँगी आपके सामने जब आपको लगेगा आप कुछ नहीं कर पा सकते, लेकिन आप करोगी कुछ। मेरा आशीर्वाद है आपके साथ। ऐसा नहीं कि नुपुर ही करेगी, सभी करेंगे, बट नुपुर का फेस से लगता है कि ये कुछ ज्यादा ही बड़ी प्लानिंग कर रही है।
Thank you sir.
एम आई राइट नुपुर?
सर प्लानिंग तो सर कभी पूरा ही नहीं होता है।
नहीं होता है, ऐसा नहीं है, होता है। आप
नहीं सर, मेरा मतलब मेरे केस में मैं सोच के जाती हूँ ऐसा होगा, बट ऐसा कुछ हो जाता है कि वो उलट जाता है।
अभी तो आपका केस शुरू हुआ है, अभी तो केस शुरू हुआ है, अभी तो आप छोटी बच्ची हो।
देखते हैं सर।
हेलो आदिबा, कैसे हो बच्चे? आदिबा को मैंने अनम्यूट कर दिया है, हो नहीं रही है।
Yes, sir.
बेटा आप ठीक हो?
Yes, sir. I'm good.
अच्छा मैं पूछना चाह रहा था semiconductor क्या होते हैं? नूपुर से तो अच्छी अच्छी बातें करी, मुझसे क्वेश्चन पूछ लिया, हम्म, नास गया मास्टर।
Yes, sir.
हम्म, व्हाट इज semiconductor, और इनके एग्जाम्पल दे सकती हो आसपास? अच्छा आपको पता है पूरी दुनिया में इस टाइम semiconductor की भारी कमी है,
Yes, sir.
है ना? Semiconductor की भारी कमी। जब कोई गाड़ी तैयार हो जाती है बच्चों, तो गाड़ी के लिए एक बोर्ड बनाना पड़ता है, एक सर्किट बोर्ड। उस सर्किट बोर्ड में semiconductor लगाया जाता है, सिलिकॉन। और सिलिकॉन की कमी से ही आजकल पूरे वर्ल्ड में गाड़ियों की कीमत बढ़ रही है। तो अगर आप कार लेने की सोच रहे हो तो अभी कार मत लेना, क्योंकि कार लेने का सही वक्त नहीं है। इंसुलेटर क्या होते हैं? अपने घर के आसपास के तीन बेस्ट इंसुलेटर बताने हैं, और मैं आपको ऑप्शन दूँगा, प्लास्टिक, Wood, rubber, air. Option A, option B, option C, option D. आपको बताना है इनमें सबसे खतरनाक इंसुलेटर कौन है। खतरनाक मैं उसको कहता हूं जो अच्छा होता है। Hello Hasnat, how are you? बताइए आंसर, कमेंट करके आंसर बताइए, ए, बी, सी या डी। यहां पर बहुत कम बच्चे आंसर दे पा रहे हैं सही सही। रोहित, सूर्यांश, सुजीत यादव जी, अंशराज, साहिल सेमीकंडक्टर, साग्निक, शिवेक, कुमार शिवम, एबीसी। वाह वाह वाह, इसने सारे लगा दिए एबीसी, लेकिन कोई भी सही आंसर नहीं दे पाया आप में से। और आपको झटका लगने वाला है, आपको झटका लगने वाला है जो आंसर मैं दूंगा। और सही आंसर है, समझ गए होंगे, ध्रुवा बहुत स्मार्ट बच्चा है। जब ध्रुवा ने देखा कि सबने एबीसी दे दिए और सर कह रहे हैं कोई, कोई सही नहीं है, तो मैं डी बोल देता हूँ। और ध्रुवा नाश्ता कर रहा था क्लास से पहले, इसलिए उसकी एनर्जी थोड़ी बढ़ गई सोचने की। तो D, air is the best conductor, sorry insulator in these all. इन सब में सबसे अच्छा जो इंसुलेटर है वो एयर है। अब आपको तो बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा है और हसनत को तो बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा है कि air is the good insulator. अब मैं हसनत को यकीन दिलाता हूँ और आपको भी दिलाता हूँ। ये हमारी अर्थ है और ये उसका एटमॉस्फेयर है। बायोलॉजी वाले इसको बायोस्फीयर कहते हैं। बायोलॉजी वाले जरा एक बार बायो लिख दो, बायो। और बच्चों हवा होती है भरी हुई चारों तरफ, ये देखो हवा भरी हुई होती है। एक कोई बच्चा ऐसा है जिसने डी बोला था मेरे बताने से पहले? ऐसा कोई बच्चा जिसने मेरे बताने से पहले डी बोला हो? बायो वाले बच्चे काफी हैं। देखिए चारू ने डी बोला था अकॉर्डिंग टू हर, मैंने देखा नहीं वैसे, बट बोला होगा। जब थंडरिंग होती है, थंडरिंग, थंडरिंग का मतलब क्या होता है? बिजली कड़कना। जो बच्चे बिहार के हैं उनको ये बात पता होगी, बिहार इज द स्टेट जहां पर सबसे ज्यादा बिजली कड़कने से लोग मरते हैं हर साल। बिहार हमारे देश का ऐसा स्टेट है जहां पर हर साल सबसे ज्यादा लोग बिजली यानी कि थंडरिंग की वजह से मारे जाते हैं, क्योंकि बिहार में बारिश भी ज्यादा होती है, वहां पर खुला हुआ ज्यादा है, पेड़ ज्यादा हैं, जमीन खाली पड़ी है बहुत सारी, तो किसान खेत में काम करते हुए ही मारे जाते हैं। और थंडरिंग को रोकने के लिए क्या होता है, भगवान ने क्या रक्षा करी हमारी? एयर। आप सोचिए हर वक्त थंडरिंग होती रहती है, हर वक्त कहीं ना कहीं, लेकिन हम मरते नहीं हैं। काफी कभी होता है कि कोई मर जाए, क्योंकि जो एयर भरी हुई है ना, ये एयर इंसुलेटर होती है बहुत तकड़े वाली, प्लास्टिक से 200 गुना ज्यादा इंसुलेटर है एयर।
प्लास्टिक से 200 गुना ज्यादा इंसुलेटर कौन है? एयर। यकीन करेंगे आप, प्लास्टिक से 200 गुना ज्यादा इंसुलेटर है एयर बच्चों। लेकिन बारिश के मौसम में एयर क्यों बन जाती है कंडक्टर? कौन बच्चा बताएगा इस बात को? बारिश में फिर लोग क्यों मरते हैं जब थंडरिंग होती है? क्योंकि भाई यहाँ पर मुझे एक वर्ड लिखना चाहिए था, ड्राई एयर। ड्राई एयर, बारिश के दौरान मॉइस्चर बढ़ जाती है, राहुल ने बताया, वेरी गुड राहुल। मॉइस्चर बढ़ जाती है, प्रेजेंस वाटर मॉलिक्यूल, क्या बात है, बहुत अच्छा लिखा आपने। तो वाटर मॉलिक्यूल की वजह से बच्चों, इसने लिखा है बच्चे ने, स्पर्श ने, स्पर्श सिंगला, इसने लिखा प्रेजेंस ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स, ऐसे बड़ा अच्छा लगता है। तो वाटर मॉलिक्यूल, ह्यूमिडिटी, स्वप्ना, क्या बात है, तो कंडक्टिंग हो जाती है और बिजली जमीन तक आ जाती है। अच्छा, बिजली की शेप कैसी होती है? देखो, बिजली की शेप होती है ऐसे ऐसे, और बहुत सारे गाने भी बने हुए हैं बॉलीवुड के, बादल क्यों गरजता है, बिजली क्यों कड़कती है, ला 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 ला, ऐसा गाना है। तो पिक्चर का गाना है, हीरो हीरोइन डांस कर रहे हैं, बड़ा रोमांटिक गाना है, सनी देओल की पिक्चर है, मैं नाम भूल गया, घायल पिक्चर है शायद। लेकिन वो ये नहीं बताते बादल क्यों कड़कता है, क्योंकि वहाँ पर डिस्चार्ज होने लगते हैं। और ये शेप क्यों आती है ऐसी ऐसी, जहाँ जहाँ उसको रास्ता मिलता है वहाँ वहाँ चली जाती है बिजली। हर जगह से एयर जो होती है वो, अ, कंडक्टिंग नहीं होती, जहाँ जहाँ कंडक्टिंग होती है, जहाँ एयर मॉलिक्यूल वाटर मॉलिक्यूल ज्यादा होते हैं, वहीं वहीं से वो चली जाती है, इसलिए आपको शेप ऐसी दिखती है, ऐसे ऐसे ऐसे। कितने बच्चों ने बिजली कड़कती हुई दिखती है? देखिए बिजली कड़कती हुई किस किस ने देखी, आवाज सुनी है उसकी, बड़ी खतरनाक आवाज होती है, मतलब कई बार तो डर लगता है उस आवाज से। अगर अचानक आप बैठे हो और तो अगर आप चाय पी रहे हो तो ये क्या हो गया, सबने देखी है। चलो, कंडक्टर क्या होते हैं बच्चों? व्हाट आर कंडक्टर्स, पढ़ लीजिए, सब मेरे साथ पढ़ेंगे। कंडक्टर्स आर, मैं एक बच्चे को अनम्यूट करूँगा, हसनत को, हसनत पढ़ेगी कंडक्टर्स की प्रॉपर्टी। चलिए हसनत जी, नींद उतारने का वक्त आ चुका है, पढ़िए।
Conduct जी। Conductors. Conductors are the substances that transmit heat or electricity through them.
एक मिनट, यहाँ पर एस लिख लेना, एस कंडक्टर्स। हम्म,
Conductors are the substances that transmit heat or electricity through them.
ठीक है,
फिर conductivity is very high, 10 raised to power 2 से लेके 10 raised to power 8 mho per meter, which is very high.
एक मिनट रुकिए, ब्रेक लगाइए। ये याद कर लेना, ये एग्जाम में आ सकता है आपके नीट में। नीट में बहुत आता है सवाल, नीट वाले बच्चे जो डॉक्टर बनना चाहते हैं फ्यूचर में, इसको और बोर्ड में तो आ ही सकता है। नेक्स्ट,
Only one valence electron in outermost shell.
क्या होता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन?
जो outermost shell है उसको हम वैलेंस, उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं।
क्या बात है, क्या बात है, Very intelligent. Next,
The valence and conduction bands are overlapped.
देखो ये बात जो बात है ना, इसको समझ लो। वैलेंस बैंड तो होता है नीचे और कंडक्शन बैंड होता है ऊपर, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा आपने। अब इनके बीच में जितना ज्यादा गैप होगा ना उतनी कंडक्टिविटी कम हो जाएगी, लेकिन कंडक्टर्स में गैप इतना कम होता है कि एक दूसरे के ऊपर चढ़े होते हैं ऐसे, तो इलेक्ट्रॉन को कूदना ही नहीं पड़ता। अगर आपके और आपके पड़ोसी के घर में पानी भरा हुआ है तो आपको कूद के जाना पड़ेगा, लेकिन अगर आपके पापा ने ईंट रख दी वन टू थ्री फोर, तो आपको ईंट, ईंट के ऊपर चलना पड़ेगा ना, फिर आपको कूदना ही नहीं पड़ेगा, तो आप आराम से ले जाओगे। तो कंडक्टर्स में वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड में इतना कम डिफरेंस होता है कि वो ओवरलैप करे होते हैं, तो कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा होती है। अब स्वप्ना सोच रही है मुझसे तो पूछ नहीं रहा, इससे ही पूछ रहा है हसनत से, अभी नंबर आ रहा है तेरा भी, चिंता मत कर, चाहे तू कैमरे में कितनी छोटी हो जाए। जैसे मैं यूट्यूब पे पप्पू बनाता हूँ ना कोने में, देखा होगा अपने पप्पू ऐसे हिलता रहता है वो किताब के ऊपर, ऐसी है स्वप्ना देखो कोने में बैठी एकदम तिरछी, कैमरे की सेटिंग देखो उसकी, सब बच्चे सीधे बैठे हैं वो तिरछी ऐसे बैठी है, पता नहीं क्या सेटिंग कर रखी है। मतलब भाई वीडियोग्राफी की नॉलेज है बंदी को, यूट्यूब का नॉलेज लेनी पड़ेगी इससे मुझे। हाँ next point,
Uh, examples gold, bronze, silver, mercury, etcetera.
Very good very good. अब हम लेते हैं प्यारी बच्ची हमारी स्वप्ना। स्वप्ना जी, प्या-, आपको मैंने अनम्यूट कर दिया, कृपया आप बताइए इंसुलेटर क्या होते
Yes. Insulator. Insulator are the substance that do not allow the heat and electricity to pass through them.
हैं। Very good.
Conductivity is very low.
हम्म, एक मिनट, यहाँ मैं हसनत लिख दूं, जो जिसको पढ़ेगा उसका नाम लिखा जाएगा वहां। हाँ जी बोलिए।
There are 8 valence electrons in the outermost shell.
excuse me, Excuse me, आपने कंडक्टिविटी इज वेरी लो बोला, लेकिन ये तो नहीं बोला, जो तो, थोड़ा मुश्किल लगा उसको छोड़ दो। वाह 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 वाह, टेन मो, टेन मो पर मीटर, मो मो एम एच ओ, ओम का उल्टा मो। कंडक्टिविटी का देखो ओम किसका, ओम होता है O H M, ohm conduct, ये रेजिस्टिविटी का वो है, रेजिस्टेंस का सिंबल, अ, यूनिट, और इसका उल्टा रेजिस्टेंस का वन अपॉन रेजिस्टेंस होता है कंडक्टिविटी। तो बच्चे साइंटिस्ट कितने चालू हैं, उन्होंने लिखा वन अपॉन ओम, इसको उल्टा कर दिया मो, एम एच ओ एम एच ओ। जैसे बचपन में आप अपने नाम को उल्टा पढ़ पढ़ के देखते थे, मेरा नाम उल्टे में कैसा लग रहा है। जैसे किसी का नाम है नेहा, तो उसका नाम होगा ए एच ई एन, अहेन। बचपन में करते थे नहीं ऐसे भाई, खा-, जब छोटे बच्चे होते हैं दिमाग कुछ काम तो होता नहीं ज्यादा, नाश्ता बहुत खिलाती है मम्मी, एनर्जी रहती है ज्यादा, तो उल्टे सीधे काम बहुत करते हैं।
Yes, sir.
जैसे स्केल को बैलेंस करने की कोशिश करना, और जो वो होता है कंपास उसको गाड़ना, जगह जगह घुमाना, कुछ कुछ करना, स्केल में कंपास घुसा के घुमाना, इस तरह की चीजें करते हैं। तो आप नेक्स्ट पॉइंट पढ़िए, नेक्स्ट पॉइंट।
There are 8 valence electrons in the outermost shell.
वाह, पहले वाले में एक था, इसमें आठ हैं। लो भाई, इसमें आठ हैं। हसनत ने बताया था कंडक्टर में कितने होते हैं, देखो, देख लो वन, और यहाँ कितने हैं? आठ। अब देखो यूट्यूब से पढ़ने का मजा कहाँ पर है, जूम पर है। यूट्यूब पर तो मैं पढ़ाता रहता हूँ, आप बैठे हो <laughs> कुछ पता ही नहीं है, चाहे कोई कुछ और देख रहा हो, यहाँ पर तो आप पढ़ रहे हो। लग रहा है ना ऑफलाइन जैसा? सच बताओ, ऑफलाइन जैसा मजा आ रहा है? यस और नो? सबका नंबर आएगा, कोई नहीं बचेगा, सबको बुलाऊँगा यहाँ पर।
Yes, sir.
कुछ बच्चे कैमरा ऑफ करके बैठे हैं, ओ भाई मेरे मजे आ गए भाई, मैं तो दिख ही नहीं रहा। सही है, सही है। अभी देख लो, रुको जरा। नेक्स्ट,
Both the bands get divided by an energy gap of a 6 EV to 10 EV.
ईवी क्या होता है?
Uh,
लाहौल बिला ईवी का मतलब नहीं पता तो क्या पढ़ेगी फिजिक्स?
energy gap.
इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तेरी तो पिटाई होनी चाहिए, अगर मैं वहाँ होता तो पीटता तुझे। मैं लड़के लड़कियों में कोई डिफरेंस नहीं करता, लड़कों को भी कूटता हूँ, लड़कियों को मारता हूँ। Electron volt, electron volt is the unit of energy. और एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होते हैं 1.6 point six into ten to power minus nineteen joule. लग रहा है ना कि अनुराग सर वहीं बैठे हैं, घर के सामने एकदम पढ़ा रहे हैं। <laughs> नेक्स्ट, ये वाला पॉइंट पढ़ जल्दी।
Mica, rubber, wood, paper are the examples.
माइका में ही हो अब आप, अभी माइका ही है सब कुछ, अभी कुछ और नहीं है। माइका क्या होती है बताना? ये माइका नहीं है, माइका, ये माइका है। माइका वो होती है जो टेबल के ऊपर लगाते हैं, चिकनी चिकनी लकड़ी का वो जो रंग बिरंगी होती है ना, प्लाई के ऊपर लगता है जो, उसको माइका बोलते हैं।
Coating,
रबड़, वुड, पेपर, इन सब में सबसे अच्छा इंसुलेटर कौन होगा, जल्दी बताओ।
wood.
शिवे कोहली, लाइव ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है भाई, पहले बताओ। शिवे कोहली, आपने लाइव ट्रांसक्रिप्शन के लिए परमिशन मांगी है, पहले बताओ लाइव ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है। शिवेक, आप दिखो मुझे सामने, तभी मैं इनेबल करूँगा इसको, क्योंकि मुझे इसके बारे में नहीं पता। चलिए ठीक है, नेक्स्ट अब पढ़ेंगे हम, नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं। Semiconductor को कौन पढ़ेगा, उसके लिए मैं चूज कर रहा हूँ। अ, अभी तीनों पॉइंट लड़कियों से ही पूछ लेते हैं, फिर लड़कों का नंबर आएगा। Harleen, hello Harleen, how are you?
Yes, sir, I'm fine. How are you, sir?
कहाँ रहते हो हरलीन आप?
Sir, Chandigarh.
ओ भाई चंडीगढ़, क्या बात है। कहाँ चली गई आपकी तो वीडियो ही गायब हो गई हमारे सामने से।
सर इधर ही है वीडियो तो ऑन ही है।
एक मिनट, हाँ अब दिख रही हो आप। चंडीगढ़ में कौन सेक्टर में रहती हो?
सर सेक्टर 34।
चंडीगढ़ तो मैं आता रहता हूँ घूमने के लिए, जब भी मेरा लॉन्ग ड्राइव का मन करता है मैं चंडीगढ़ ही आता हूँ। चलिए हाँ आएँगे आपके एग्जाम के बाद, मिठाई खाने आएँगे आपके घर पे।
सर जब भी आ रहे हैं आप। Sure sir, sure.
तो हरलीन semiconductor के बारे में पॉइंट्स पढ़ना शुरू कर दीजिए।
Okay sir. Substances that act as conductors as well as insulators under different conditions are known as semiconductors.
वाह, very good. Next,
Moderate conductivity, that is 10 to the power minus 5 mho per meter to 10 to the power, it is nine, it is 0.
अब सुनो, रुको एक मिनट। ये देखो माइनस में चली गई कंडक्टिविटी, देख रहे हो आप लोग? सब बच्चे ध्यान दो, कंडक्टिविटी माइनस में जा चुकी है बच्चों। और टेन टू पावर जीरो का मतलब किसी की पावर जीरो हो। अगर, अगर मैं लिखता हूँ हरलीन की पावर जीरो, तो हरलीन की वैल्यू हो जाएगी वन। किसी की भी पावर जब जीरो होती है तो उसकी वैल्यू क्या हो जाती है? वन। <clears throat> और वन क्या होता है? हम कहते हैं गॉड इज वन। हम ये बोलते हैं ना हमेशा गॉड इज वन, यानी कि जब आप अपनी पावर को जीरो मानते हो तो आप क्या बन जाते हो? भगवान बन जाते हो। पावर जीरो मानने का मतलब घमंड ना करना, डाउन टू अर्थ रहना। जो इंसान घमंड नहीं करता वो ईश्वर के बराबर हो जाता है। जैसे कुछ लोग होते हैं ना, वो कहते हैं मैंने ये कर दिया, मैंने कर दिया, मैंने टॉप किया था, मैंने ये किया था। ना भैया, सब ऊपर वाला करता है। जब टॉप करते हो तो आप करते हो, जब फेल होते हो तो कौन होता है? आप ही होते हो ना। तब तो कहते हैं मैं किस्मत से फेल हो गया, भगवान ने मेरे साथ नहीं दिया। <laughs> ऐसे लोग होते हैं, हम सब हैं ऐसे, we all are. Next,
There are 4 electrons in the outermost shell.
वाह वाह वाह, पहले वाले में था एक, याद करो पहले वाले में एक था, फिर इंसुलेटर में आठ, इसमें कितने हैं? चार। तो देखो वन फोर एट, कंडक्टर, इंसुलेटर और ये semiconductor. समझ रहे हो सब बच्चे? व्यास, मिस्टर व्यास समझ रहे हो? ऐसे कर दो, हाथ कर दिया करो यार। माना कि तुम हैंडसम लड़के हो तो हाथ तो हिला सकते हो भाई, माना कि तुम अच्छे लग रहे हो, शम्मी कपूर लग रहे हो एकदम। शम्मी कपूर पुराने हीरो हैं, कभी देखना उनको। ठीक है, क्लियर हो रहा है सबको? ऐसा मजा यूट्यूब पे नहीं आ सकता ना बच्चों, नहीं आ सकता ना, मानते हो इस बात को? ये वाला पॉइंट पढ़िए,
Valence band and conduction band are separated by energy gap of 1.1 electron volt.
ये होता है गैप इनका। देखो मैंने बताया था वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड, वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड, ये गैप जो आप देख रहे हो इसी को बोलते हैं एनर्जी गैप। इसका सिंबल होता है ईजी, इसको फॉरबिडन एनर्जी गैप भी कहते हैं। ये जितना गैप ज्यादा होगा उतनी कंडक्टिविटी कम हो जाएगी, जितना गैप ज्यादा होगा उतनी कंडक्टिविटी कम हो जाएगी। आप बिजली का काम कर रहे हो, आपके पास प्लास नहीं है, आपके पास कागज है, अखबार है, कपड़ा है, क्या यूज करोगे?
सूती कपड़ा, कागज, पतला सा, पतली सी पन्नी, इनमें से क्या यूज करोगे आप? लक्ष्य, वेरी गुड। बताओ, कमेंट करके बताओ सारे बालक। पॉलीथीन, मोहर सिंह खिरवार कह रहे हैं पॉलीथीन यूज करूँगा सर। मेरे हिसाब से आपको उस टाइम अगर आपको वायर को टाइट करना है, कई बार ऐसे करना पड़ता है ना, तो अगर कॉटन का कपड़ा हो तो वो यूज करना आप, क्योंकि पन्नी फट जाएगी। कई बार ऐसा होता है पन्नी फट के करंट लग जाता है, तो कॉपर जो कॉटन होता है वो बहुत अच्छा इंसुलेटर होता है। अ, हरलीन, आप क्या करना चाहती हो आगे चलकर, ट्वेल्थ के बाद क्या करोगे?
सर सोचा तो बीएससी नर्सिंग है बिकॉज अब्रॉड का प्लान है, बीइंग पंजाबी।
ओहो, अब तो अब्रोड वाले बच्चे भी इंडिया वापस आ रहे हैं वैसे,
सर देखो क्या बनता है आगे।
तेनू जानते हो ना, अब इंडिया वापस आ रहे हैं। और हाँ, एक बात बताना भूल गया मैं आपको, वैसे तो अब्रोड जाना कोई बुरी बात नहीं, अच्छी बात है, लेकिन, अ, हमारे देश में इससे अच्छी क्वालिटी बढ़ती है लोगों की, जब लोग बाहर जाते हैं पढ़ते हैं तो हमारे देश की तरक्की होती है इससे। लेकिन अभी सरकार क्या कर रही है आपको मैं बता दूँ, मैंने अभी भी पढ़ा है, वैसे मुझे पहले से ही पता था, और मैं इसकी वीडियो बनाऊँगा एग्जाम जानकारी चैनल पर। एग्जाम जानकारी चैनल के बारे में किस किस को पता है? हाथ खड़ा करना जरा, किस किस को पता है एग्जाम जानकारी चैनल के बारे में? और फिर तो आपको ये भी पता होगा कि जो एग्जाम कैंसिल हुए थे वो किसने करवाए थे, और आपको ये भी पता होगा कि एग्जाम कैंसिल करवाने के चक्कर में अनुराग भाई को तुम्हारे हो गया था कोरोना।
सर
लेकिन अभी जो मैं बताने वाला हूँ उसके बाद आप इतने खुश हो जाओगे आप सोच नहीं सकते। बता दूँ या बाद में बताऊँ?
सर बता दो अभी।
चलो, हरलीन बच्चा जो है, हरलीन ये बाहर जाना चाहती है, तो इसके पेरेंट्स अफोर्ड कर सकते हैं, वो कुछ लोन वोन लेकर इसको भेज देंगे मान लेते। पर कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जो नहीं कर सकते अफोर्ड और वो बाहर जाना चाहते हैं। तो सरकार ने क्या किया, पूजा लिख रही है अनुराग सर द ग्रेट। ओहो पूजा। बच्चों, सरकार ने एक जुगाड़ किया है, जितनी वर्ल्ड की टॉप यूनिवर्सिटी हैं जहाँ पढ़ना चाहते हो, अब वो सारी यूनिवर्सिटी इंडिया में अपना कैंपस खोलने जा रही है। ठोको ताली, ठोको ताली। और ये होने वाला है विद इन सिक्स मंथ। अब सोचो, हरलीन हजारों डॉलर खर्च करके जाएगी कनाडा, और हमारी नुपुर कर लेगी यहीं पर कलकत्ता में या पटना में ही, सेम यूनिवर्सिटी सेम डिग्री, तो किसका फायदा हुआ? सोचो सोचो सोचो, डिग्री सेम मिलनी है। अरे भाई एक बात सोचो, मैं पढ़ता हूँ डीपीएस में, बात समझना, मैं पढ़ता हूँ डीपीएस में, डीपीएस की फीस जाती है मेरी हर महीने हजारों रुपए, और एक बच्चा पढ़ता है सरकारी स्कूल में, उसकी फीस जाती ही नहीं, उल्टे पैसे मिलते हैं उसको। बात समझ रहे हो? बारहवीं के बाद दोनों के नंबर आए अस्सी परसेंट, दोनों की मार्कशीट पे लिखा हुआ है central board of secondary education CBSE. पाँच साल बाद दोनों इंटरव्यू देने जाते हैं कहीं, वो घंटा नहीं पूछेंगे आपसे आप कौन से स्कूल से पढ़े हो। और चांस इस बात के ज्यादा है कि सरकारी स्कूल वाला बच्चा सेलेक्ट हो जाएगा। बताओ क्यों, बताओ क्यों?
कोई भी बुरा मत मानना प्राइवेट स्कूल वाले। इसका रीजन क्या होता है, सरकारी स्कूल का बच्चा हर तरह के माहौल में रह लेता है, उसको हर तरह के जुगाड़ पता होते हैं। तो जो लाइफ स्किल्स होती हैं वो पढ़ाई की स्किल्स से थोड़ी अलग होती हैं। आप अक्सर देखना जो टॉपर बच्चे होते हैं ना, फ्रंट बेंचर, वो लाइफ की रेस में पीछे रह जाते हैं। लाइफ की रेस में नौकरी मिल जाएगी उनको, बहुत बड़े बड़े पैकेज मिलेंगे, लेकिन वो अपनी फैमिली को ही नहीं संभाल पाते। मैंने ऐसे बहुत सारे, मैं भी एक टॉपर रहा हूँ हमेशा, मैं यूपी बोर्ड से हूँ। मैंने ऐसे सीबीएसई के बच्चे देखे, कई तो बच्चे ऐसे हैं जिनकी शादी भी हो गई मेरे पढ़ाई हुए, मैं आपको बता रहा हूँ, और उनकी अपनी वाइफ से या वाइफ के हस्बैंड से बनी नहीं रही, क्योंकि उनको लाइफ स्किल्स नहीं पता, वो बस पढ़ते रहे, लाइफ में उन्होंने कुछ सीखा ही नहीं। पढ़ने के बाद क्या करोगे, समझ रहे हो बात को? तो हर चीज सीखो, बाहर निकलो, गाँव में जाओ, लोगों से मिलो, किसानों से मिलो, मजदूरों से मिलो, उनसे बात करो, उनकी प्रॉब्लम देखो क्या है भाई, बात समझो। अब चलो आगे चलते हैं। वैलेंस बैंड क्या होता है और कंडक्शन बैंड क्या होता है, ये तो आपको पता ही है। कंडक्टिविटी से पहले इलेक्ट्रॉन कहाँ रहते हैं? वैलेंस बैंड में रहते हैं। कंडक्टिविटी में जाने के लिए इलेक्ट्रॉन कहाँ रहना पड़ता है? कंडक्शन बैंड में जाना पड़ता है। कहाँ जाना पड़ता है? कंडक्शन बैंड में। एक मिनट, स्पर्श कह रहा है सर आप भी समझो ना, वहां की लाइफ ही अलग है, and enjoyment and all also part time भी अर्निंग कर सकते हो, as due to currency difference, इसलिए बाहर जाते हैं, और who want to explore the world it is best. हाँ ये बात सही है, ये तो पक्की बात है कि देखो बाहर जाने की तो बात भाई, आप बचपन से ही मतलब सत्रह अट्ठारह साल की उम्र में ही आप अगर विदेश चले जाओगे तो अच्छी बात है, बट, अ, मेरा मानना है कि पढ़ने के लिए अगर यहीं डिग्री मिल रही है तो यहीं पढ़ लो, फिर बाद में चले जाओ घूमने। लेकिन हाँ विदेशों में रहने का मजा थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि विदेशों में भाई थोड़ा गंदगी नहीं है इतनी ज़्यादा, धूल मिट्टी नहीं है वहाँ पर, वहाँ पर आप ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकते हो चीज़ों को, क्योंकि इंडिया में तो हम पैदा हुए ही हैं, और फिर वापस आ जाओ अपने देश में, स्टार्टअप कर दो अपना कोई। चलिए, शिवेक भी यूके जा रहा है, और हसनत कह रही मुझे भी वहीं जाना है for various reasons. Okay Hasnat, Australia, Australia is better place. लेकिन मैंने एक जो बात देखी है, मैं कुछ देशों में गया हूँ अभी तक, मैं तो ऐसे ही गया हूँ घूमने के हिसाब से, मतलब जैसे स्कूलों में जाता हूँ मैं तो, मतलब मैं क्या करता हूँ स्कूलों से कॉन्टैक्ट करता हूँ, स्कूल मुझे बुला लेते हैं, तो मेरा खर्चा कम हो जाता है उसमें। जो मज़ा अपने देश में है ना, ये जो विदेशी लोग होते हैं ऑस्ट्रेलियन, कैनेडियन, ये हमारी उतनी रेस्पेक्ट नहीं करते इतनी करनी चाहिए, ट्रस्ट मी। ये लोग हमें छोटा करके देखते हैं। रमन शर्मा अफगानिस्तान जा रहा है, बिल्कुल, Afghanistan was part of India once, आपको शायद पता नहीं है, दुर्योधन की मम्मी अफगानिस्तान की थी। Afghanistan was part of India, ठीक है। चलिए, तो कंडक्शन बैंड से वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में जाना पड़ेगा, और जितना ज्यादा गैप होगा उतनी ही कंडक्टिविटी कम हो जाएगी, और जितना गैप कम होगा उतनी कंडक्टिविटी ज्यादा हो जाएगी। ये बात कितने बच्चे समझ चुके हैं, जल्दी बताइए।
अब देखो मेरे हाथ में दो पेंसिल है, ऊपर एप्पल पेंसिल, नीचे लकड़ी की पेंसिल। नीचे वाली पेंसिल एक रुपए की भी नहीं होगी, ऊपर वाली पेंसिल ग्यारह हजार रुपए की है। हमें यहाँ से यहाँ जाना है, बात समझो। अभी आप बारहवीं में हो, आपको यहाँ तक जाना है, ये आपकी, ये आपका टारगेट है, ये आपका स, स, वो है जो आप बनना चाहते हो, एप्पल पेंसिल। और ये पेंसिल है, इस पेंसिल से एप्पल पेंसिल लेने के लिए आपको कामयाब होना पड़ेगा। ये गैप अगर कम हुआ आपका, देखो मतलब आपके पेरेंट्स पहले से रिच हैं, आप इजीली ये पेंसिल खरीद सकते हो, तो आप हुए कंडक्टर। अगर ये गैप बहुत ज्यादा है, जैसे मैं गांव में रहता हूँ, रहता था, मेरे पिताजी किसान हैं छोटे से, तो मेरे लिए गैप ज्यादा है, तो मुझे इतना चलना पड़ा, देखो इतना इतना चलना पड़ा। अब मैं कंडक्शन कर रहा हूँ, अब मेरे पास एप्पल पेंसिल है, अब मेरे पास एप्पल पेंसिल है। एक टाइम मेरे पास पेंसिल भी नहीं थी, मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत दिक्कत थी मुझे। अब ये हैं सेमीकंडक्टर्स, मतलब इनका गैप ना तो इतना ज्यादा है ना इतना कम है, ये बीच में है। मतलब इनको, ये medium class family, medium class मतलब जिनके पिताजी जॉब करते हैं, मीडियम बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं उसको, मिडिल क्लास, मिडिल क्लास। तो ये हुए सेमीकंडक्टर, ठीक है। आंतरिक के पूछ रहा है इंजीनियरिंग के लिए साउथ इंडिया बेटर है या नॉर्थ इंडिया। देखो साउथ इंडिया के कॉलेज भी बहुत अच्छे अच्छे हैं, नॉर्थ इंडिया के कॉलेज भी अच्छे अच्छे हैं। जैसे नोएडा में आप आ जाओ, हमारे घर के पास ही है J S S engineering college, J S S, it is one of the best college. A K G, Ajay Kumar Garg engineering college, KIET, K I E T, KIET, Krishna institute of engineering and technology, ये ऐसे कॉलेज हैं जिनका प्लेसमेंट करोड़ों में जा रहा है। इस कॉलेज के एक बच्चे का पैकेज मिला अभी दो करोड़ रुपए, बीटेक फाइनल में दो करोड़ रुपए, अभी बीटेक हुआ भी नहीं भाई का, दो करोड़ रुपए बच्चों पर एनम। इक्कीस बाईस, इक्कीस बीस साल का लड़का होगा अभी वो, मैंने देखा है, देखने में कोई खास नहीं है। और साउथ में V I E, V I T, नाम सुना है वी आई टी का सबने? साहिल नोएडा आया था, अच्छा नोएडा, ओके, अगली बार आओगे तो मिलना। वेल्लोर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, बिल्कुल। देखो अगर आप पढ़ने वाले हो ना तो आप कहीं भी रह के कर लोगे काम अपना, अगर आपके अंदर लगन है तो आप कुछ भी कर सकते हो कहीं से भी। हाँ कॉलेज का फायदा मिलता है, इसमें कोई शक नहीं है। बैंड गैप क्या होता है इसको समझने के लिए यहाँ पर देखिए, आप इस डायग्राम को देखो सब बच्चे, सबसे कम गैप कहाँ पर है जल्दी बताओ, सबसे कम गैप कहाँ दिख रहा है आपको, कमेंट करके बताइए मुझे, जल्दी बताओ। सबसे कम गैप मेटल में दिख रहा है बिल्कुल, सबसे ज्यादा इंसुलेटर में, और सबसे उसके बीच में क्या है, सेमीकंडक्टर। तो देखो यहाँ पर जो लिखा हुआ है उसको पढ़ेगी, पढ़ेगा हर्ष व्यास। ये जो मैंने लिख रखा है इसको पढ़ो, पैराग्राफ हर्ष व्यास।
Uh, the gap between valence band and the conduction band is called a forbidden energy gap.
एक मिनट, एक मिनट।
As,
अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया what do you mean by forbidden energy gap, तो क्या बोलोगे? कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड के गैप को ही क्या बोलते हैं? Forbidden energy gap. और ये बेसिकली एक एनर्जी गैप होता है, इसको क्या बोलते हैं हम? Energy gap. आगे पढ़ो।
as the name implies, this band is the forbidden one without energy.
Harleen क्या हुआ बेटा? हरलीन कुछ परेशान लग रही हो आप,
सर कुछ नहीं सर, वो लाइट चलेगी।
तो क्या हुआ? लाइट चली गई, एसी बंद हो गया, थोड़ी सी गर्मी लगी, परेशान हो गई। ऐसे नहीं, फोकस करो, यू शुड बी कंसंट्रेटेड। आप बहुत होशियार हो, पता है आपको, आप बहुत ब्रेन वाली बच्ची हो, यू आर ए स्मार्ट बच्चा, तो फोकस करना सीखो, फोकस। ये तो सब चलता रहता है, गर्मी सर्दी बरसात सब चलती रहती है। हाँ, तो फॉरबिडन एनर्जी गैप को किससे डिनोट करते हैं आप यकीन नहीं करोगे, इसको करते हैं ई बी से, और इसी को ई जी भी कहते हैं। और आप ये केमिस्ट्री में पढ़ चुके होंगे ये वाली चीज ई जी, लेकिन वहां पर ई जी का मतलब ये नहीं होता, वहां पर गिब्स एनर्जी होता है इसका मतलब। तो कुछ बच्चों को इसमें समझ नहीं आता डिफरेंस, तो मेरे प्यारे बच्चों ये डिफरेंस याद रखना कि Gibbs energy is not energy gap, दोनों चीजें अलग-अलग हैं। याद रखोगे भूल जाओगे? जल्दी बताओ, याद रखोगे ना प्यारे बच्चों? चलो आगे चलते हैं। व्यास कहाँ रहते हो आप? व्यास कहाँ रहते हो बेटा?
Uh, sir Gujarat, Vapi.
बेसिकली आप गुजरात के ही हो?
नहीं सर, एमपी के हम तो।
हम्म, वही मैं सोचता कि व्यास जो होते हैं ज्यादातर एमपी या राजस्थान से होते हैं। चलिए वेरी गुड, है ना?
हाँ सर। Yes sir.
क्या करते हैं आपके पिताजी
सर पापा फार्मेसी में जॉब करते हैं।
और आप क्या करना चाहते हो?
सर यही आगे का जॉब करना है फार्मेसी में ही।
वेरी नाइस, वेरी नाइस। तो अब मैं ध्रुवा को एक्स-, अ, बुलाऊंगा। ध्रुवा जो हैं, ध्रुवा नाश्ता तो खत्म हो गया होगा अब, काफी सैंडविच खा चुके हो आप। अब जरा बता दो ये पेज पर जो लिखा हुआ है उसको एक्सप्लेन कर दो।
Yes sir. Types of explain करना है सर या पढ़ना है?
नहीं नहीं नहीं, बातें करनी है, बातें करनी है, दिल की बातें करनी है।
Type
अच्छा ध्रुवा, आप इतने, आप इतने हैंडसम हो तो बड़ी दिक्कत होती होगी बाहर निकलते होंगे तो, है ना?
no sir.
कुछ तो बात है भाई, आपकी शक्ल अलग ही है कुछ। हम्म
Types of semiconductor.
हम्म
Intrinsic semiconductor. They are pure semiconductor tetravalent.
किसको सुना रहे हो? अपने आप को, मम्मी को, पापा को, हमें? थोड़ा अच्छी तरह बोलो।
Yes sir. Types of semiconductor. Intrinsic semiconductor. They are pure semiconducting tetravalent crystals. Their electrical conductivity is very low. The number of free electron in conduction band is equal to the number of holes in the valence band.
वेरी गुड। दो तरह के semiconductor होते हैं, इंट्रिंसिक, इंट्रिंसिक प्योर semiconductor होते हैं और जो एक्सट्रिंसिक होते हैं उनको प्योर से इम्प्योर बनाया जाता है। इंट्रिंसिक से अगर मैं इसमें डोपिंग कर दूँ, इसमें डोपिंग कर दूँ मैं तो क्या बन जाएगा ये बताना? एक्सट्रिंसिक। तो आपको इतना क्लियर हो गया होगा कि जो बच्चों, अ, एक्सट्रिंसिक semiconductor होते हैं वो प्योर नहीं होते, उनमें इम्प्योरिटी मिलाकर उनको प्योर बनाया जाता है। और कंडक्टिविटी ज्यादा किसकी होती है, किसकी ज्यादा कंडक्टिविटी होती है? कमेंट करके बताओ, सेमी सॉरी इंट्रिंसिक की या एक्सट्रिंसिक की? Very good, extrinsic. इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप ज्यादा प्योर रहोगे तो आप ज्यादा कंडक्शन नहीं कर पाओगे, मतलब आप ज्यादा काम नहीं कर पाओगे लाइफ में। अगर जो लोग ज्यादा प्योर रहते हैं ना, रूल्स रेगुलेशन फॉलो करते हैं, वो ज्यादा काम नहीं कर पाते, ये बात सच है कलयुग में तो। और अगर आप थोड़े से इम्प्योर हो जाओ, अपने अंदर थोड़ी इम्प्योरिटी मिला लो, इसको इस तरह समझिए, आपने बीटेक किया, बस बीटेक के बाद कुछ नहीं किया आपने, या आपने बस एमबीबीएस किया, लेकिन इस लड़के ने बीटेक के बाद बहुत सारे डिप्लोमे करे, डिप्लोमे जैसे लैंग्वेज के, जावा, कोरल, इस तरह की लैंग्वेज सीखी, सी प्लस प्लस। तो किसको जॉब मिलने के ज्यादा चांस रहेंगे बताना? जॉब मिलने के चांस ज्यादा किसको रहेंगे जल्दी बताओ? बी वाले को। लेकिन प्योर इंजीनियर कौन है? Who is the pure engineer? ये जो ए वाला है ये प्योर इंजीनियर है, लेकिन जो एक्सट्रिंसिक है वो प्योर इंजीनियर नहीं है, बट उसकी कंडक्टिविटी ज्यादा हो गई, उसको जॉब मिलने के चांस ज्यादा हो गए। Getting my point? अब एक्सट्रिंसिक semiconductor क्या होते हैं? जिनमें प्योरिटी नहीं रहती, जिनमें इंप्योरिटी मिला दी जाती। ये क्या कह रहा है सूर्यांश सर, मैं पढ़ा था कि एक्सट्रिंसिक semiconductor, एक मिनट, में एक इन वन मिलियन आ जाए तो क्या वो एक्सट्रिंसिक हो जाएगा? नहीं होगा, थोड़ी एक फिक्स क्वांटिटी होती है जब वो बनता है। इसको पढ़ेगा कौन? पढ़वाते हैं किसी से। आशिमा, आशिमा जी कैसी हैं आप?
बढ़िया sir.
बताइए क्या लिखा हुआ है जरा पढ़ना।
Extrinsic semiconductors.
Hmm,
And extrinsic type of semiconductors are those where a small amount of impurity has been added to the basic intrinsic material. The process of adding impurity atoms to the pure semiconductor is called doping.
क्या बात, ये देखो डोपिंग। <clears throat> आपको पता है जब आप एथलीट होते हो तो जो एथलीट होते हैं अगर वो कोई दवाई खा लें ताकत बढ़ाने वाली, जैसे मैं एथलीट हूँ और मैं दौड़ लगा रहा हूँ और मैं चाहता हूँ मैं जीत जाऊँ, तो कुछ एथलीट पावर दवा बढ़ाने वाली दवाई खा लेते हैं, उस प्रोसेस को भी डोपिंग कहते हैं। ये बात तो आपको पता होगी डोपिंग।
और यहाँ पर डोपिंग का मतलब है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में इंप्योरिटी मिलाकर उसको एक्सट्रिंसिक बनाना, ताकि उसकी कंडक्टिविटी बढ़ जाए। जैसे खिलाड़ी अपनी पावर बढ़ाने के लिए दवाई खाते हैं जो कि बैन होती हैं, और सरकार अगर पकड़ ले तो उनको बैन कर दिया जाता है बाद में। ऐसे कई खिलाड़ी पकड़े गए जो, अ, किसी स्टेरॉइड को लेकर खेल रहे थे जीतने के लिए, बाद में उनको बैन किया गया। पहले टेक्निक नहीं थी तो पकड़े नहीं आते थे, पकड़ में आते हैं। तो ऐसे ही किसी भी प्योर सेमीकंडक्टर को, प्योर सिलिकॉन में अगर मैं एल्युमिनियम बन-, मिला दूँ तो बन जाएगा पी टाइप। दो तरह के होते हैं एक्सट्रिंसिक। और प्योर सिलिकॉन में अगर मैं फास्फोरस मिला दूँ तो बन जाएगा एन टाइप। दो तरह के सेमीकंडक्टर होते हैं एक्सट्रिंसिक में। तो अगर कोई आपसे पूछे कि एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की कितनी टाइप्स होती हैं तो क्या बताओगे? दो, पी टाइप और एन टाइप। क्लियर आशिमा? ठीक है, तो अब चलते हैं आगे। पी टाइप सेमीकंडक्टर, ये थ्योरी मैंने पूरी लिख दी है और ये मैंने कहीं किसी को नोट्स नहीं दिए इस तरह के, आप ध्यान रखिए। आप ही के लिए नोट्स मैंने स्पेशल बनाए हैं सिंपल भाषा में। और मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप इनको एक बार भी पढ़ लोगे, एक बार सिर्फ, ज़्यादा नहीं कह रहा हूँ, तो आप इसको एकदम समझ जाओगे मतलब क्या है इनका। कुछ बच्चे कैमरा ऑफ करके बैठे हुए हैं, इसलिए कि मैं उनसे सवाल ना पूछूँ, तो समझ लीजिए आप अपना बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हो। सभी के कैमरे ऑन होने चाहिए। सेटिंग के हिसाब से अगर आपका कैमरा ऑफ होगा तो आप दिखोगे नहीं मुझे, आप गायब हो जाओगे यहाँ से। तो अगर आप कैमरा ऑफ करके बैठोगे तो अभी थोड़ा बच जाओगे, लेकिन आपको दिक्कत बहुत होने वाली है। अब मैं पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाना सिखाता हूँ आपको। पी टाइप सेमीकंडक्टर और एन टाइप सेमीकंडक्टर कैसे बनते हैं, देखो ये सिलिकॉन है, सिलिकॉन में चार वैलेंसी होती हैं, याद रखिएगा सिलिकॉन में चार वैलेंसी होती हैं, ठीक है। ये देखो कुमार शिवम राजपूत आज दिखे पहली बार मुझे शायद आप, और अभी भी ऐसे बैठे हो जैसे कहीं चाँद वांद पे बैठे हो और हम दूर से दूरबीन से देख रहे हो आप, या Samsung S twenty two ultra से देख रहे हो जूम करके। ये देख रहे हो सिलिकॉन, अगर मैं इसमें एल्युमिनियम मिला दूँ, एल्युमिनियम की वैलेंसी होती है प्लस थ्री। सिलिकॉन एक ऐसा फादर है जिसकी प-, चार बेटियाँ हैं। सिलिकॉन अपनी चार बेटियों के लिए लड़के ढूंढ रहा है, पर वो एक ही फैमिली में शादी करना चाहता है, तो ऐसा फादर ढूंढ रहा है जिसके चार बेटे हों। पर सिलिकॉन को कई साल की मेहनत के बाद भी ऐसे फादर नहीं मिले जिनके चार बेटे हों। मैंने बताया एल्युमिनियम एक पिताजी है जिसके तीन बेटे हैं, एक आदमी एल्युमिनियम है जिसके तीन बेटे हैं, तो उसने कहा चलो ठीक है चारों में से तीन की शादी कर देता हूँ। तो तीन रिफ्यूज हो गए, तीन शादी हो गई, एक लड़की बची कुंवारी। ये लड़की जो कुंवारी है इसके पास है valency of electron. Valency of electron का मतलब पॉजिटिव चार्ज, कमी ऑफ इलेक्ट्रॉन, इसको बोलते हैं होल, और ये बन गया पी टाइप सेमीकंडक्टर। क्या बन गया ये? P type semiconductor. Aditya Agarwal, कौन सा कैमरा है आपका?
कितना खतरनाक कैमरा है वो भाई, इससे अच्छा कैमरा नहीं देखा मैंने। आदित्य अग्रवाल बोलना जरा, कौन सा लैपटॉप कैमरा यूज कर रहे हैं?
सर ये लैपटॉप ओल्ड है, किसी का लिया है मैंने सर, मेरे पास नहीं है लैपटॉप।
अच्छा अच्छा, तो आप ये इफेक्ट हटा दो, इफेक्ट जो लगा रखे है आपने। कहाँ चले गए, गायब कहाँ हो गए? आपका तो गायब हो गया। अब शर्माओ नहीं, मैं तो मजाक कर रहा था आपसे, अच्छे लग रहे थे आप उसमें। कोमल भी है, अच्छा आज तो कोमल थोड़ी चेंज दिख रही है, चश्मा वश्मा है, ओहो क्या बात है। अभी कोमल आपका नंबर आने वाला है। चलिए अब बात करते हैं पी एन टाइप की। कोमल जी से बात करेंगे। कोमल आपने कैमरा ऑफ कर रखा था क्या अपना?
No, sir.
तो अभी दिखियो आप मुझे, बताइए एन टाइप semiconductor कैसे बनते हैं? अच्छा आप पढ़ो इसको, चलो पढ़ो, मैं समझा दूंगा।
Pure semiconductors, silicon or germanium, is doped by pentavalent impurity. Then 4 electrons out of 5 valence electron bond with the 4 electrons of germanium or silicon and the free electrons conduct. The number of free electrons increased by the addition of an impurity, the negative charge carrier increases.
क्या बात है, हम्म, बहुत सुंदर। एक तो आपको क्लियर हो गया कि मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स क्या होते हैं इनमें, कौन बच्चा बताएगा? Majority charge carrier in N type semiconductor होते हैं होल्स या इलेक्ट्रॉन्स। आपको कमेंट करना है होल्स या इलेक्ट्रॉन, एच या ई। और जबकि इसमें अगर हम देखें, इसमें मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स होते हैं बच्चों, इसमें होते हैं होल्स, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन बहुत कम होते हैं। और ध्यान रखिए पी टाइप में भी इलेक्ट्रॉन होते हैं, ऐसा नहीं कि इलेक्ट्रॉन नहीं होते, लेकिन बहुत कम होते हैं। आज तो मैं कुछ बच्चों को पहली बार देख रहा हूँ, जैसे वर्णित पहली बार दिख रहा है मुझे। वर्णित अभी आपसे बात करेंगे, गायब मत होना, ठीक है? क्या कह रहे हो सर, आप जैसे बहुत टीचर देख लिए हमने आज तक, अच्छे अच्छों की पकड़ में नहीं आया आज तक मैं, पूरे दो साल के लॉकडाउन के निकाल दिए, ठीक है। इसमें होते हैं इलेक्ट्रॉन्स मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स, कैसे बनता है वो देख लेते हैं एक बार। सिंगला आपको भी देख रहा हूं मैं, सिंगला राम राम। स्पर्श देखो, सिलिकॉन के, सिलिकॉन नाम के फादर के कितनी बेटियां हैं? चार। अब ये सोच रहा है स्पर्श कि सर कहाँ लड़का ढूंढता फिर रहे हो सर, सामने लड़का बैठा है अच्छा खासा, बाल देख लो मेरे सर, बॉडी शोडी बना रखी है। आप सर चार लड़कियों के लिए चार लड़के ढूंढ रहे हो, मैं अकेला ही चार के बराबर हूं सर। हमने कहा इस साइड में चला जा बेटा, ये सिस्टम चल रहा है, यहाँ पर फास्फोरस को ढूंढ के लाए हैं। फास्फोरस के पांच बेटे हैं, देखो भगवान का वो देखो कि सिस्टम, पहले चार लड़कियों के लिए तीन लड़के मिल पाए एल्युमिनियम के, इस बार चार लड़कियों के लिए पाँच लड़के मिल गए। तो भगवान तो बदला लेता है, एक लड़की की शादी हुई इससे, एक लड़की की इससे, एक लड़की की इससे, एक लड़की की इससे, एक लड़का कुंवारा रह गया। पहले लड़की कुंवारी रही थी, इस बार लड़का बैलेंस हो गया। तो ये जो लड़का है इसके पास है निगेटिव चार्ज, निगेटिव चार्ज, और निगेटिव चार्ज मतलब इलेक्ट्रॉन। तो जब आप पेंटावैलेंट इंप्योरिटी मिलाते हो तो इलेक्ट्रॉन खाली बच जाता है और इसकी वजह से पूरा सिलिकॉन बन जाता है एन टाइप सेमीकंडक्टर। और ये आर्टिफिशियल है, ये जबरदस्ती बनाया गया है डोपिंग करके, नेचुरल नहीं होता ऐसा। नेचुरल तो सब न्यूट्रल होते हैं, नेचुरल सब क्या होते हैं? न्यूट्रल। अभी मैं स्पर्श सिंगला से बात करना चाहूँगा, कृपया म्यूट हटाइए अपना, कैमरा मत हिलाइए, हम तो पहले ही इंप्रेस हो गए आपसे।
Yes sir. Yes
और थोड़ा कैमरे को ऊपर करिए, दिखाइए अपनी शक्ल हमें। ओहो हो हो, बालों को हाथ मत करिए अपने, बाल बहुत सुंदर हैं आप। बताइए Singla जी, कैसे बनता है एन टाइप सेमीकंडक्टर?
Thank you sir. तो क्या बत- सर इसमें जैसे जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है इंक्रीज होते रहते हैं ना जब ऐसे इम्प्योरिटी ऐड होती है।
कौन सी इंप्योरिटी?
इम्प्योरिटी में सर जैसे आपने अभी पीछे एग्जांपल
कोई भी इंप्योरिटी मिला सकते हैं।
डिपेंडिंग अपॉन सिचुएशन सर।
<laughs> ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई,
ना ना।
कहाँ रहते हो आप सिंगला?
मैं सर कुरुक्षेत्रा, जहाँ महाभारत हुई थी।
ओ भाई, भाई माफ करना, कुरुक्षेत्र वालों से पंगे लूँगा मैं। तुम तो पहले ही महाभारत कर चुके हो, कहीं तुमने उधर से कोई बाण वाण चला दिया तो यहाँ मारे जाएँगे हम तो भैया, माफ करिएगा भैया हमको। देखो बच्चों ध्यान रखो, कोई भी इंप्योरिटी नहीं मिला सकते। एन टाइप बनाने के लिए हमें पेंटावैलेंट इंप्योरिटी मिलानी पड़ेगी। रोहित शर्मा को भी पहली बार देख रहा हूँ। पेंटावैलेंट इंप्योरिटी मिलानी पड़ेगी और एन टाइप बना, पी टाइप बनाने के लिए ट्राईवैलेंट इंप्योरिटी बनानी पड़ेगी। नोट कर लो इस बात को, पी टाइप बनाने के लिए ट्राईवैलेंट इंप्योरिटी मिलानी पड़ती है और एन टाइप बनाने के लिए पेंटावैलेंट इंप्योरिटी बनानी पड़ती है। ये एग्जाम में आपके आ सकता है, how to make P type and N type semiconductor, इसको अच्छी तरह याद कर लीजिए, आ सकता है एग्जाम में आपके। वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। कुछ बच्चे हैं जो बहुत अच्छे हैं, जैसे हसनत है, ये कैमरा ऑफ नहीं करते अपने, अंशराज है, कुछ बच्चे बार बार कैमरा ऑफ करते रहते हैं। स्वप्निल दुबे हमेशा कैमरा ऑन रखता है। रोहित शर्मा से बात करते हैं, शर्मा जी हमारे सामने बैठे हुए हैं। रोहित शर्मा आज पहली बार दिखे हो, क्या बात है भाई, कोई नाराजगी?
No sir.
कहाँ रहते हो?
सर जयपुर राजस्थान।
क्या बात है, दाढ़ी वाड़ी ये ये ये। अच्छा बताओ, पीएन जंक्शन क्या होता है?
सर एन टाइप और पी टाइप डायोड्स होते हैं उनको मिक्सचर उसको सेमीकंडक्टर उसको कहते हैं PN junction.
Very good. और जब पीएन जंक्शन बनता है बच्चों तो क्या बनता है बीच में, कौन बच्चा बताएगा?
Sir depletion layer.
वाह वाह वाह। और डिप्लीशन लेयर क्यों बनती है रोहित?
सर क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स पी टाइप के इलेक्ट्रॉन, एन टाइप्स के इलेक्ट्रॉन और पी टाइप के होल्स जब बीच में मिक्सचर हो जाता है उनका, उसको कहते हैं सर डिप्लीशन लेयर।
देखो मिक्सचर होने से क्या होगा, डिप्लीशन लेयर, डिप्लीशन का मतलब होता है खत्म होना। यहाँ से होल्स, ये पी टाइप का एरिया है, एन टाइप का एरिया है। पी टाइप में रहते हैं होल्स, बहुत सारे होल्स होंगे यहाँ, इनका पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। इधर रहते हैं इलेक्ट्रॉन्स, इनका निगेटिव चार्ज है। अब आप मुझे बताइए, दो सेनाएँ सामने खड़ी हैं, ये कौरव, कौरवाज, ये पांडवाज। युद्ध हुआ, सूर्यांश कुमार बघेल, मम्मी से बात बाद में करना। इनमें युद्ध शुरू हुआ। युद्ध शुरू होने के बाद दोनों सेनाएँ लड़ी, सैनिक मर मर के गिर पड़े यहाँ पर बीच में, सैनिक मर मर के गिर पड़े। रूल होता है युद्ध का, किसी सैनिक की डेड बॉडी के ऊपर पैर नहीं रखोगे आप, पहले से युद्ध होते थे। अगर ये सैनिक यहाँ गिरते रहेंगे, शुरू में तो सारे होल्स इधर जाएँगे, इलेक्ट्रॉन जाएँगे, जगह बची रहेगी, पर जब बहुत सारी हाइप लग जाएगा, ढेर लग जाएगा डेड बॉडीज का, तो ये होल्स इधर नहीं जा पाएँगे, इलेक्ट्रॉन इधर नहीं जा पाएँगे, क्योंकि ये डेड बॉडी के ऊपर पैर नहीं रख सकते। मतलब यहाँ का इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। होल्स को इलेक्ट्रॉन को चलने के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड चाहिए, और जब वो मिलेंगे तो होल्स इलेक्ट्रॉन को न्यूट्रलाइज करेंगे, वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाएगा। और जब ये डिप्लीशन लेयर बड़ी हो जाएगी तो एक वक्त ऐसा आएगा जब ना तो होल्स इधर जा पाएँगे ना इलेक्ट्रॉन इधर जा पाएँगे, और डिप्लीशन लेयर को तोड़ने के लिए हमें दो काम करने पड़ेंगे। अब हमें बैटरी लगानी पड़ेगी, एक्सटर्नल सोर्स देना पड़ेगा। एक्सटर्नल बैटरी लगाने के दो तरीके हैं, एक तो फॉरवर्ड बायस्ड और एक रिवर्स बायस्ड। एक फॉरवर्ड बायस्ड और एक रिवर्स बायस्ड। तो बच्चों ये जो लिखा हुआ है पॉइंट यहाँ पर, it can act as a switch, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट है आप सोच नहीं सकते। डिप्लीशन लेयर एक स्विच की तरह काम कर सकती है, क्योंकि जब ये चौड़ी हो जाती है तो ऑफ, जब ये पतली हो जाती है तो on, off on, off on. Circuit को ऑफ ऑन करने के लिए डिप्लीशन लेयर का यूज किया जा सकता है। ये पॉइंट नोट कर लेना, अलग से कहीं याद कर लेना, इसको याद कर लेना। This is a very important point. अब आगे चलते हैं, किसी डायोड के फॉरवर्ड और रिवर्स बायस्ड कैरेक्टरिस्टिक। इससे पहले कि मैं आपको कैरेक्टरिस्टिक समझाऊं, मैं आपको बता देता हूं फॉरवर्ड और रिवर्स बायस क्या होते हैं। एक मिनट बताओ भाई, फॉरवर्ड बायस्ड और रिवर्स बायस्ड क्या होता है? कमेंट करके बताइए।
कौन बच्चा बताएगा? फॉरवर्ड बायस्ड और रिवर्स बायस्ड। सूर्यांश आंसर देना चाहता है, हाथ खड़ा कर लिया कोई, सूर्यांश ने किया। हेलो सूर्यांश।
हेलो सर, जब पी वा, पी वाला जो जंक्शन होता है उसको हम पॉजिटिव से अगर जोड़ देंगे तो वो फॉरवर्ड हो जाएगा, और जो, और जब उसी को हम निगेटिव से जोड़ देंगे तो फिर वो, वो क्या बोलते हैं, रिवर्स हो जाएगा।
हेलो बच्चे, क्या बात। एन टाइप रिवर्स बायस, बिल्कुल सही।
रि, रि, हाँ।
देखो जब आप फॉरवर्ड बायस करते हो तो आप पी टाइप को बैटरी के पॉजिटिव से और एन टाइप को बैटरी के निगेटिव से जोड़ते हो। लेकिन सवाल ये आता है कि जोड़ क्यों रहे हैं? एक्चुअल में डिप्लीशन लेयर चौड़ी हो गई थी, देखो ये डिप्लीशन लेयर चौड़ी हो गई थी पीछे, इसको पार करके होल्स और इलेक्ट्रॉन जा नहीं पा रहे थे। और मैं आपको एक बात बता दूँ, जैसे ही आप बिना बैटरी कनेक्ट करें, देखो अभी तक आपने बैटरी कनेक्ट नहीं करी, आपने पी और एन को मिला दिया, और अगर आप यहाँ पर एक मिली एमीटर लगा दो तो यकीन मानना कसम खुदा की, मिली एमीटर की सुई हिलनी शुरू हो जाएगी। मतलब यहाँ पर आप करंट फील करोगे। हसनत कॉफी पी लो, कॉफी ले लो मम्मी से, ब्लैक कॉफी नींबू डाल के, निन्नी उतर जाएगी, ठीक है, निन्नी आ रही है बच्चे को। जब पी और एन टाइप को मिलाया जाता है तो यहाँ से होल्स जाते हैं इधर और इलेक्ट्रॉन आते हैं इधर, और जब आपको पता है इलेक्ट्रॉन इधर जाएँगे तो इलेक्ट्रॉन के अपोजिट डायरेक्शन में करंट चलना शुरू हो जाता है। याद रखिएगा इस बात को, करंट हमेशा इलेक्ट्रॉन के अपोजिट डायरेक्शन में चलता है। ये बात क्लियर है सबकी? करंट हमेशा इलेक्ट्रॉन के अपोजिट डायरेक्शन में चलता है, तो होल्स जाएँगे इधर, इलेक्ट्रॉन जाएँगे इधर, तो करंट जाएगा इधर। लेकिन धीरे धीरे डिप्लीशन लेयर चौड़ी हो जाएगी और इलेक्ट्रॉन होल्स एक दूसरे के एरिया को पार नहीं कर पाएँगे, और हमें फर्दर मूवमेंट करवाने के लिए एक बैटरी कनेक्ट करनी पड़ेगी, एक बैटरी कनेक्ट करनी पड़ेगी। अभिषेक कुमार से बात करेंगे। अभिषेक कुमार बताइए, हम बैटरी क्यों जोड़ना चाह रहे हैं?
बैटरी डिप्लीशन लेयर को कम करना।
यानी कि फर्दर मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के लिए, है ना।
जी।
और बैटरी कनेक्ट करने के दो तरीके हैं, एक फॉरवर्ड बायस्ड और एक रिवर्स बायस्ड। फॉरवर्ड बायस्ड में क्या होता है, पी को एंटी, पी को बैटरी के पॉजिटिव से और एन को बैटरी के निगेटिव से जोड़ा जाता है। क्लियर है, समझ में आ रहा है सबको? कोई दिक्कत नहीं है किसी को भी? अच्छा, रिवर्स बायस में क्या होगा बच्चों? ये देखो पी एन, ये रिवर्स बायस है। अब इस डायग्राम में और इस डायग्राम में क्या डिफरेंस दिख रहा है आपको, वन और टू में? जल्दी बताओ, कौन बच्चा बताएगा? वन और टू में हाथ खड़ा करो जो बताना चाहता है।
वर्णित से बात करेंगे, वर्णित। हेलो वर्णित,
हेलो सर।
कहाँ रहते हो बच्चे? बड़ा सुंदर घर है आपका।
सर मुजफ्फरनगर।
मुजफ्फरनगर?
जी सर।
क्या बात कर रहे हो, कहाँ पर रहते हो मुजफ्फरनगर? गांधी कॉलोनी, शिव चौक, अंसारी रोड, कहाँ पर?
गांधी कॉलोनी। Gandhi colony sir.
गांधी कॉलोनी में किस जगह?
सर गली नंबर तेरह।
ओए होए, गली नंबर तेरह, तेरे तो मजे हैं यार, क्या बात है भाई, सही है बेटा, सही है, समझ गया मैं, समझ गया। तो मैं मुजफ्फरनगर आऊँगा, मिलोगे मुझसे?
जी सर बिल्कुल। सर अरोरा अरोरा वाले की दुकान पर।
क्या कह रहे हो? हमारे घर मत आना, फालतू में चाय पिलानी पड़ जाएगी।
नहीं सर।
हाँ तो बताओ, डायग्राम नंबर वन और डायग्राम नंबर टू में क्या डिफरेंस है?
सर फर्स्ट वाले में
स्पर्श अगर हंसने का मन कर रहा तो हंस लो, कोई बात नहीं, ऐसे मत बैठो। <laughs> हाँ भाई बताओ।
सर फर्स्ट वाले में करंट सोर्स है सर, सेकंड में नहीं है।
नालायक, पापा क्या करते हैं आपके?
सर अकाउंटेंट है।
नालायक बच्चे, फर्स्ट और सेकंड डायग्राम में स्पष्ट अंतर दिखाई दे रहा है, स्पष्ट। कौन से स्कूल में हो आप?
सर जी डी गोयनका।
ओहो, तभी आप पढ़ते नहीं हो बिल्कुल भी। जीडी गोयनका के बच्चे मैंने देखा है, जो बड़े-बड़े स्कूल होते हैं उनके बच्चे थोड़े आलसी हो जाते हैं। स्वप्ना बहुत अच्छी बच्ची है, बहुत फोकस करके पढ़ रही है। स्वप्ना से पूछेंगे what is the difference between diagram number one and diagram number two. Swapna ji, और कोई? अब पूछेंगे हम आशिमा, आशिमा से पूछते हैं।
सर फर्स्ट में पी पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है, सेकंड में वो नेगेटिव से कनेक्टेड है।
ओ भाई मारो मुझे, मारो भाई मारो, इतना क्लियर डिफरेंस नहीं समझ पा रहे हो। अब तो केवल एक ही बच्चा आंसर दे सकता है, नन अदर देन, वो भाग गया एकदम से मेरे सामने से, कुमार गौरव सिंह, क्या नाम था ये रहा, कुमार विक्रम सिंह राजपूत, शिवम सिंह राजपूत, कुमार शिवम सिंह राजपूत, कितना लंबा नाम है, के एस एस आर। बोलो भाई, बोलो कुमार सिंह राजपूत, मेरा नाम, आवाज आ रही है ना सबको? मेरी आवाज आ रही है? एक बार यस लिखो, यस। कुमार सिंह राजपूत गायब हो गया। कुमार शिवम सिंह राजपूत बोलो, अनम्यूट करो। कुमार सिंह राज, शिवम सिंह राजपूत।
ओके, नहीं कर रहे हो कोई बात। बच्चों कोई भी बच्चा इस बात को नहीं समझ पा रहा है कि दोनों में क्या डिफरेंस है, और मुझे बड़ा आश्चर्य हो रहा है इस बात के ऊपर। देखो अगर आप इन दोनों डायग्राम को देखोगे तो आप ध्यान से देखिए, इसमें डिप्लीशन लेयर पतली है, डिप्लीशन लेयर थिन, देख रहे हो आप, और इसमें डिप्लीशन लेयर कैसी है, थिक। यानी कि फॉरवर्ड बायस्ड में लिख लो depletion layer is thin and reverse bias में डिप्लीशन लेयर होती है थिक। इसीलिए आप ध्यान से देखिए फॉरवर्ड बायस्ड का करंट तो बढ़ता जा रहा है, ये देखो, और रिवर्स बायस का करंट थोड़ा सा बढ़ा और फिर ब्रेक डाउन हो गया यहाँ पर, ये ब्रेक डाउन। और इस डायग्राम की प्रैक्टिस करना दस बार, दस बार प्रैक्टिस। और जब मैं दस बार लिख रहा हूं तो इसका कोई मतलब है, मैं मजाक में नहीं लिख रहा हूं। इस डायग्राम की आपको दस बार प्रैक्टिस करनी है। फॉरवर्ड बायस का ग्राफ इतना है और रिवर्स बायस का ग्राफ नीचे है। First quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant. तो आप देख सकते हैं कौन कौन से क्वाड्रेंट में डायग्राम बन रहे हैं, फर्स्ट में और थर्ड में। फॉरवर्ड बायस का डायग्राम बनता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में और रिवर्स बायस का डायग्राम बनता है थर्ड क्वाड्रेंट। और मैं आपको थोड़ा रफली बताऊं तो देखो, आप ऐसे डंडे बनाना, ऐसे करना और इसको ऐसे करना, ये हो गया आपका। यहाँ लिखना है वोल्टेज, यहाँ लिखना है करंट, यहाँ लिखना है फॉरवर्ड बायस्ड, यहाँ लिखना है रिवर्स बायस्ड, और इसको ऊपर मिलाकर लिखना है, इसको बोलते हैं V B, break down voltage. इसको क्या बोलते हैं, ब्रेक डाउन वोल्टेज। मतलब जब आप किसी पीएन जंक्शन को रिवर्स बायस में लगाते हो तो बच्चों अगर आप पी को निगेटिव पोटेंशियल दोगे और एन को पॉजिटिव पोटेंशियल दोगे तो एक वोल्टेज के बाद जंक्शन टूट जाएगा, एक वोल्टेज के बाद जंक्शन टूट जाएगा, उसी को बोलते हैं ब्रेक डाउन वोल्टेज। क्या बोलते हैं उसको, ब्रेक डाउन वोल्टेज। समझ में आया सबको, कोई दिक्कत तो नहीं है? एक क्वेश्चन आ सकता है बच्चों, फॉरवर्ड बायस्ड और रिवर्स बायस्ड में अंतर। तो मेरा एक सवाल है, किसमें ज्यादा करंट आएगा, which has more current, which has more current? आपको बस कमेंट करके आंसर देना है। Option A forward biased, option B reverse biased. चलो कमेंट करो, मैं आपके कमेंट पढ़ूंगा, कौन बच्चा आंसर देगा कौन नहीं देगा। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। चारू, कोई बच्चा आंसर देना चाहता है? हैंड रेज कर रखेंगे किसी ने?
ऐसे हाथ खड़ा कर सकते हो आप अगर आंसर देना चाहते हो तो। है कोई जो आंसर देना चाहता है? सूर्यांश सिंह। चलिए सूर्यांश बताइए।
सर उसमें डिप्लीशन लेयर बहुत कम हो जाएगा, जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन और होल्स आपस में पास होने लगेंगे, उससे ये इलेक्ट्रिसिटी बढ़ जाएगी।
ये पॉइंट देख सकते हैं आप, बिल्कुल सही बताया आपने, वेरी गुड। ये पॉइंट जो आप देख रहे हो, फॉरवर्ड बायस में डिप्लीशन लेयर बहुत पतली होती है, रिवर्स बायस में डिप्लीशन लेयर लार्ज होती है। वो इसमें पॉजिटिव टर्मिनल को पॉजिटिव साइड से जोड़ा जाता है, निगेटिव को निगेटिव से, इसमें उल्टा होता है। Diffusion current increase, diffusion current reduce. Diffusion current क्या होता है ये कौन बताएगा? What is diffusion current? मैं पीछे जाता हूं थोड़ा सा। डिफ्यूजन करंट क्या होता है कौन बच्चा बताएगा मुझे? एनीबडी? ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार आता रहता है। डिफ्यूजन करंट के लिए हाथ खड़ा करो, कोई बच्चा करना चाहता है? ऐसे हाथ कर सकते हो आप दिखाने के लिए मुझे। आदिबा, आदिबा आंसर देंगी, बताइए आदिबा, डिफ्यूजन करंट क्या होता है?
Sir, due to the uh, difference in the concentration of their charge carriers.
अच्छा, ये तो आपने बुक से, बुक के हिसाब से आंसर दिया है। अगर किसी को आपको समझाना हो, छोटे बच्चे को, आपका कोई छोटा भाई है, वो आपसे पूछता है दीदी डिफ्यूजन करंट क्या होता है, तो आप क्या बताओगे उसको?
Sir, difference in the concentration
देखो ये जो आप चीज है ना, जो आप बुक से पढ़ रही हो और जो आप एक्सप्लेन कर रही हो, जब आप बुक से पढ़ के सिंपल भाषा में एक्सप्लेन कर पाओ किसी चीज को, तो समझ लो आप कामयाब हो गई।
of charge carriers.
स्वप्निल दुबे से पूछने की कोशिश करते हैं। स्वप्निल दुबे, क्या होता है डिफ्यूजन करंट सिंपल भाषा में?
हाँ सर।
डिफ्यूजन करंट क्या होता है, आसान भाषा में आंसर देना।
सर मेरे पास भी सब बोकी की लैंग्वेज है सर।
चलो कोई बात नहीं, आपने ईमानदारी से आंसर दिया। अब मैं हसनत से पूछूंगा, हसनत का कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा है। हाँ हसनत,
सर एक तो जो पहले बताई कि हायर से लोअर कंसंट्रेशन में जा रहे हैं, दूसरा अगर और सिंपल कहना है तो जैसे, अ, पीएन जंक्शन में एक साइड एन टाइप हम लेते हैं, दूसरी साइड पी टाइप लेते हैं।
ठीक है, वेरी गुड,
एन से जब पी जाते हैं तो डिफ्यूजन करंट कहते हैं उसको।
बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, क्या बात है। अभी मैं सूर्यांश, आप भी हाथ खड़ा कर रहे हो, लेकिन मैं किसी और बच्चे की वेट कर रहा हूँ जो बच्चों ने अब तक आंसर नहीं दिया।
Thank you.
ऐसे बच्चे भी हैं, जैसे स्वप्ना है, अपने कैमरे को लगातार हिला रही है, तो उसका पूरा ध्यान तो मोबाइल पकड़ने में लगा हुआ है, जबकि हर घर में किताबें होती हैं, ऐसी चीजें होती हैं जहां पर आप मोबाइल को रख सकते हो, पर वो मोबाइल को हाथ में पकड़ के ऐसे हिला रही जैसे कोई रील बना रही हो। मोबाइल को रखो स्वप्ना, ढंग में रखो और अपनी पूरी इस तरह बैठो कि आप दिखो यहाँ तक कम से कम। आपका बस ये दिख रहा है ऐसे। प्रॉपर बैठना सीखो क्लास में कैसे बैठते हैं। मोबाइल को किताब के आगे रखो, पेन हाथ में पकड़ो और ध्यान से पढ़िए। सपना बताइए डिफ्यूजन करंट क्या होता है? अब देखो फिर कोने में चली गई मोबाइल लेके। बताओ सपना, डिफ्यूजन करंट क्या होता है बेटा? कुछ भी आंसर दो, कोई बात नहीं, शर्माओ नहीं। और कोई आंसर देना चाहता है डिफ्यूजन करंट का सिंपल भाषा में? पूजा शेखर, क्या बात है, पूजा शेखर अब दिखी हमें। हाँ पूजा बताइए।
सर जब पी के होल्स और एन के इलेक्ट्रॉन एक दूसरे की तरफ जाते हैं तब डिफ्यूजन करंट होता है।
ये हुआ सिंपल भाषा है बिल्कुल। देखो भाई कुछ भी मुश्किल नहीं है। ये देख रहे हो आप पी टाइप और ये एन टाइप, इधर से होल जाएँगे इधर, इलेक्ट्रॉन जाएँगे इधर। डिफ्यूजन का मतलब होता है सरक के चलना, डिफ्यूज करना। आप अपने बर्थडे पर गुब्बारे बना लटकाते हो, ये गुब्बारा लटका रखा हमने। मान लो कि किसी का बर्थडे है और गुब्बारे लटकाए रात को, तो आप देखते होंगे रात को जो गुब्बारे हम छोड़ते हैं वो सुबह को पिचके हुए मिलते हैं, जबकि उनको ना कोई खोलता ना फोड़ता। क्यों बताना, क्या रीजन होता है इसका? डिफ्यूजन। डिफ्यूजन, अगर मैं अपनी गाड़ी खड़ी करूँ आज तो गाड़ी में हवा भर के खड़ी है और गाड़ी दस दिन खड़ी रही तो मैं देखूँगा दस दिन बाद मेरी गाड़ी की हवा कम हो जाएगी टायर की, बिना चले, बिना पंचर। ये होता है डिफ्यूजन। गैसेस के अंदर डिफ्यूजन की प्रॉपर्टी होती है। ग्राहम डिफ्यूजन लॉ पढ़ा होगा आपने, Graham diffusion law, that is R one upon R two is equal to under root M one upon M, M two upon M one. लेकिन ये डिफ्यूजन अलग है, यहाँ पर होल्स इधर जाएँगे, इलेक्ट्रॉन्स इधर आएँगे। इलेक्ट्रॉन के और होल्स के एक दूसरे के एरिया में डिफ्यूज करने की वजह से जो करंट जनरेट होता है, ऑटोमेटिक नेचुरल करंट है, इसको बोलते हैं डिफ्यूजन करंट। नेचुरल करंट होता है। मैं राहुल से बात करना चाहूँगा। राहुल बहुत ही अलग तरह का बच्चा लग रहा है मुझे। राहुल प्रिय बताइए डिफ्यूजन करंट क्या होता है?
So combination of holes and electron when they are diffusing.
Very nice. आप अपने आप को म्यूट कर लीजिए, आपकी माइक में थोड़ी प्रॉब्लम लग रही है मुझे तो। लेकिन आपने मुझे अच्छा लगा, आपने मेरे कहते ही एकदम अपने आप को अनम्यूट कर लिया, एक सेकंड भी नहीं लगाई आपने। आप अब तक के सबसे फास्ट बच्चे हो जिसने अपने आप को अनम्यूट किया है। तो अभी तक हम पढ़ चुके पीएन जंक्शन, हम पढ़ चुके forward bias, reverse bias, diffusion current, और हम पढ़ चुके फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस में क्या अंतर है। अब रेक्टिफायर की बात करेंगे। ये मेरे हाथ में क्या है बताइए, व्हाट इज दिस? जल्दी बताओ, कमेंट करके बताओ, ये मेरे हाथ में क्या है? कौन बच्चा बता सकता है मुझे?
एनीबडी? ये मेरे हाथ में बच्चों एक चार्जर है। क्या है? एक चार्जर। और चार्जर को हम फिजिक्स में कहते हैं रेक्टिफायर। चार्जर को फिजिक्स में क्या कहा जाता है? रेक्टिफायर कहा जाता है। फिजिक्स में हम चार्जर को चार्जर नहीं बोलते, रेक्टिफायर कहते हैं। तो रेक्टिफायर क्या होते हैं? कौन बच्चा है जो इसका आंसर दे सकता है मुझे? रेक्टिफायर क्या होता है आसान भाषा में? कोई बच्चा जो आंसर देना चाहता है दे सकता है। अपना हाथ ऐसे करिए, मैं आपको अनम्यूट करूँगा फिर। एनीबडी है कोई?
सर जो अल्टरनेटिंग करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट कर देते हैं।
कौन बोला?
पूजा।
पूजा, क्या बात है पूजा। जो एसी को डीसी में कन्वर्ट कर दे उसको कहते हैं रेक्टिफायर। और ये दो तरह के होते हैं, फुल वेव रेक्टिफायर और हाफ वेव रेक्टिफायर। इसको एक ग्राफ से समझेंगे। Pooja very good, I like this confidence कि बिना कहे भी आपने आंसर दिया है, ये ग्रेट थिंग है। पूजा आप कहाँ रहती हो?
सर होशंगाबाद मध्य प्रदेश।
होशंगाबाद मध्य प्रदेश। भोपाल से कितनी दूर है?
दो तीन घंटे का रास्ता है सर ट्रेन से।
अच्छा पास में ही है, वेरी गुड, ठीक है। तो पूजा कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा है बेटा, इसको मेंटेन रखना हमेशा, घबराना मत और कुछ बड़ा करना लाइफ में।
हाँ।
अब चलते हैं आगे। ये जो आप देख रहे हो ये ग्राफ किस चीज का है, देखो ध्यान से देखना जरा मेरे प्यारे बच्चों, मैं थोड़ा स्लो पढ़ा रहा हूँ आज जानबूझ के ही। ये देखो ये ग्राफ किस चीज का है, एसी का या डीसी का? कमेंट करते रहो, एसी या डीसी? ये ग्राफ एसी का है बिल्कुल। अब अगर मैं full wave rectifier, half wave rectifier, ये जो फुल वेव रेक्टिफायर है ना, ये इसको कन्वर्ट कर देगा इस तरह, ये हुआ फुल। और अगर ये हाफ होता तो ये इसको कन्वर्ट करता ऐसे, मतलब बीच बीच में खाली छूट जाता है, ये हुआ हाफ। अब कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको नंबर दिलवा सकते हैं बोर्ड में भी, नीट में भी, जेई में भी, सीयूईटी में भी, हर जगह। देखो ये नोट्स बहुत जबरदस्त हैं। Full wave rectifier circuits are used to produce an output voltage और output current which is purely DC. सच बताऊँ तो जो एसी को प्योरली डीसी बना दे उसको फुल वेव रेक्टिफायर कहते हैं। आपके घर में ऐसी चीजें होंगी जो डीसी चलती हैं, जैसे आपका टीवी आप सॉकेट में लगाते हो बिजली में, एसी में, लेकिन सच बात यह है कि आपके टीवी की पिक्चर ट्यूब के अलावा सब कुछ डीसी से चलता है। आजकल तो एलईडी टीवी होते हैं, एलईडी टीवी तो पूरे ही डीसी से चलते हैं। आप लगाते तो एसी में उसको सॉकेट को, लेकिन आपके टीवी के अंदर एक सर्किट लगा होता है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देता है। लेकिन आप यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, यहाँ तो हम लिख रहे हैं प्योरली, और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? 81.2, मतलब दुनिया का सबसे अच्छा जो, अ, रेक्टिफायर होगा वो भी केवल 81.2% ही क्या बना सकता है, डीसी बना सकता है। समझ रहे हो बात को, क्या बोल रहा हूं मैं? इसमें कितने डायोड यूज होते हैं? कम से कम दो डायोड, कम से कम दो डायोड यूज होंगे इसके अंदर, कम से कम दो डायोड यूज होंगे। इसमें सिंगल डायोड यूज होता है, सिंगल डायोड। इसकी एफिशिएंसी कितनी होती है? 40.6। आप देख सकते हो पूरा आधा है, पूरा आधा एकदम। इसकी एफिशिएंसी हाफ होती है, मतलब ये हाफ एसी को डीसी में कन्वर्ट कर देता है और हाफ को एसी छोड़ देता है। समझ रहे हो? शिवेक कह रहा है रेस्ट दे दो, अब ले लो रेस्ट, चले जाओ आप, मैं तो चैप्टर पूरा करके जाऊंगा। टाइम कहाँ बचा है? आज 17 तारीख है, 18, 19, 20 तारीख को युद्ध है, ठीक है। तो half wave full wave rectifier, इनके डायग्राम बनाएंगे। Half wave full wave rectifier के देखो ये मैं क्या बना रहा हूं, सब बच्चे बताना, ये क्या बना रहा हूं मैं, बताना मुझे, ये मैंने क्या बनाया, ये मैं आपको डायग्राम बनाना सिखा रहा हूं, बहुत इजी। ये बनाया मैंने एक ट्रांसफार्मर, और ये ट्रांसफार्मर कैसा है, स्टेप डाउन। यहाँ पर लगा दो एक डायोड, ये डायोड का निशान होता है, पता है ना सबको। यहाँ पर आपको मिलेगा हाफ वेव रेक्टिफिकेशन, ये है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर एसडीटी। इसको बोलते हैं प्राइमरी कॉइल, इसको बोलते हैं सेकेंडरी कॉइल, इनको बोलते हैं कोर। क्या बोलते हैं इनको? कोर। और यहाँ पर लगा देना एक आर एल, आर एल का मतलब होता है लोड रेजिस्टेंस। क्या मतलब होता है इसका? Load resistance. जहां पर भी लोड रेजिस्टेंस लगेगा समझ लो वहीं पर हमें क्या मिल रहा है, वहीं पर हमें आउटपुट मिल रही है। जहां पर लोड रेजिस्टेंस लगेगा वहीं पर हमें आउटपुट मिल रही है। आर एल का मतलब क्या होता है? Load resistance. आर एल का मतलब क्या होता है? Load resistance. बात समझ रहे हो? आर एल का मतलब लोड रेजिस्टेंस, मतलब यहां पर आपको आउटपुट मिल रही है। तो ये बात ध्यान रख लो, आर एल जहां लिखा होगा वहां पर आउटपुट मिल रही है। अब मैं क्या करूंगा, फुल वेव रेक्टिफायर बनाने के लिए उसको मैं आपको इस वाले कलर से दिखाऊंगा। देखो ये हमारा एक ट्रांसफार्मर है। अब मैंने कितने डायोड लगाए जल्दी बताओ, कमेंट करके बताओ कितने डायोड लगा रहा हूं मैं। और इसका ट्रांसफार्मर अलग तरह का होता है। यहां पर मैं लगाऊंगा ऐसा ट्रांसफार्मर जिसको सेंट्रल टेप ट्रांसफार्मर कहते हैं। सेंट्रल Tap transformer. Central tap transformer क्या होता है, मेरी बात सुनिए। इसमें दो आउटपुट होती हैं और इसका माइनस बीच में से निकलता है, मतलब इसके आउटपुट में तीन तार होते हैं, जबकि इसके आउटपुट में दो तार थे। ये देखो यहाँ पर तीन तार निकले हुए हैं। अब क्या करेंगे, इन दोनों तारों को मिला देंगे और बस यहाँ पर लगा देंगे लोड रेजिस्टेंस आर एल। ये मिल गई आपको आउटपुट। इसका नाम रखेंगे डी वन, इसका नाम रखेंगे डी टू। ये डायग्राम सबसे इजी है, इनको बना लो और इनकी प्रैक्टिस कर लेना। डी वन डी टू। मैं एक मिनट पानी पी के आता हूँ। हेलो बच्चों, कैमरा मैं आ, गलती से किसी और का ऑफ कर रहा था, मेरा ही हो गया मुझसे। अब ठीक है। तो एक बार सारे बच्चे फुल वेव और हाफ वेव रेक्टिफायर का डायग्राम बनाकर भेजना मुझे। सारे बच्चे फुल वेव और हाफ वेव रेक्टिफायर का डायग्राम बनाकर भेजिए। एप्लीकेशन क्या होती है डायोड की? एक एलईडी याद रखना है, LED heavily dope PN junction होता है, ये बात जरूर लिखना अगर एलईडी आता है। सूर्यांश पूछ रहा है सर तो फिर डीसी में क्या चलता है? सब कुछ चलता है डीसी में, ज्यादातर चीजें डीसी चलती हैं, ज्यादातर चीजें तो डीसी चलती हैं। अगर आप देखोगे सारी चीजें मैक्सिमम डीसी चलती हैं। आपका टेप रिकॉर्ड, आपका ईयरफोन, आपकी बैटरी फोन की चार्ज, आपका फोन डीसी चलता है, कंप्यूटर डीसी चलते हैं। बाहर से एसी मिलती है, अंदर डीसी में कन्वर्ट करते हैं उसको। असल में डीसी से चलने वाली चीजें ज्यादा अच्छा काम करती हैं। लेकिन जैसे फ्रिज है, रेफ्रिजरेटर है, माइक्रोवेव ओवन है, ये सब चीजें जो होती हैं एसी से बढ़िया चलती हैं। इस तरह की चीजें एसी से बढ़िया चलती हैं और, और चीजें डीसी से बढ़िया चलती हैं।
सर आपका गैस पेपर लीक हो रहा है, अभी तुमने गैस पेपर दिया ही नहीं। अच्छा केमिस्ट्री वगैरह का हमने चार एफआईआर करी है लीक के खिलाफ, और मेरा गैस पेपर तो छोड़ो आप, जो चोर होता है वो चोरी करता ही है। जो मूवीज बनती है ना, मूवीज करोड़ों रुपए की लागत से, वो भी लीक हो जाती है। हिंदी का गैस पेपर तो हम फ्री में दे रहे हैं भाई, हिंदी का गैस पेपर तो हमने लीक कर दिया है। हिंदी क्लास टेंथ का गैस पेपर के हम पैसे नहीं ले रहे हैं, हमने फ्री किया है। ट्वेल्थ को इंग्लिश का गैस पेपर फ्री दिया था और टेंथ को हिंदी का दिया है। कोर्स ए कोर्स बी दोनों गैस पेपर फ्री दिए गए। हाँ सूर्यांश, अगर आप बता सकते हो तो आप प्लीज मुझे पर्सनल मैसेज करना कौन है, तो मुझे बहुत हेल्प मिल जाएगी। वैसे साइबर क्राइम वाले पकड़ लेंगे एक दो दिन में ही, मैंने काफी ज्यादा तगड़ी सोर्स लगा रखी है, बट आप बता दोगे तो और भी अच्छा रहेगा, आपका नाम नहीं आएगा कहीं। देखो अब ये जो एलईडी होती हैं, कितने बच्चों ने एलईडी देखी, कितने बच्चों ने एलईडी देखी है? जरा हाथ खड़ा करना है इसे। सबके घर में एलईडी होंगी। रिमोट कंट्रोल में देखना आप, रिमोट कंट्रोल के आगे एलईडी लगी होती है, रिमोट कंट्रोल के आगे एलईडी लगी होती है। एलईडी की फुल फॉर्म क्या होती है? कोमल बताएगी एलईडी की full form.
Sir light emitting diode.
Komal आप माइक यूज कर रही हो? एक्सटर्नल माइक लगा रखा आपने?
No sir.
इतनी क्लियर आवाज कैसे है? कौन सा लैपटॉप है आपका?
सर फोन में है।
ओ my God, कौन सा फोन है?
वीवो।
ओहो क्या माइक है यार, जबरदस्त। Light emitting diode, light emitting diode heavily doped PN junction होते हैं। अब जो नॉर्मल लोग हैं उनको नहीं पता होगा, सब एलईडी लाइट यूज करते हैं आजकल, लेकिन किसी को नहीं पता होगा कि हर एलईडी एक पीएन जंक्शन डायोड है, जिसको किसमें लगाया गया हमने, जिस, जिसको हमने हैवीली डोप्ड लगाया है और इसको फॉरवर्ड बायस्ड में यूज किया जाता है। आपको पता है एलईडी में दो टांगे निकली होती हैं बाहर, एक प्लस होती है एक माइनस होती है। अगर आपने उल्टा करंट दे दिया ना इनको, मतलब प्लस को माइनस दे दिया माइनस को प्लस, तो ये जलेगी नहीं और थोड़ी देर बाद खराब हो जाएगी। कहीं आप देखना एलईडी लाना मार्केट से दो रुपए की मिल जाती है, एक रुपए की मिल जाती है इसको, और सेल ले आना, एक सेल नहीं आती वो छोटी सी इतनी बड़ी नौ वोल्ट की, देखी होगी आपने, एक सेल आती है ना इतनी बड़ी मोटी सी, वो छोटी सी, उस सेल के ऊपर प्लस माइनस लिखा होता है, उस सेल के दोनों एक तरफ ही प्लस माइनस होते हैं, ऐसे नोट किया होगा आपने, हाँ छोटी सेल होती है वो। तो आप एलईडी की दोनों टांगे टच करना इनसे, प्लस से प्लस माइनस से माइनस, तो एकदम एलईडी जलेगी ऐसे। और आप उल्टा कर देना तो एकदम एलईडी जलेगी नहीं और बंद हो जाएगी या खराब हो जाएगी। फिर आप ऐसे करते रहना, अरे जल क्यों रही, खराब हो गई, क्यों हुई खराब, बताता हूँ। देखो एलईडी का खराब होना क्या होता है एक्चुअली, वापस चलते हैं।
ये देख रहे हो आप, ये क्या लिखा हुआ है, ये क्या लिखा हुआ है? Break down voltage. Zener break down नहीं है लक्ष्य, जीनर अलग चीज है, जीनर कोर्स में नहीं है इसलिए मैं पढ़ा नहीं रहा हूँ। जीनर डायोड ही अलग होती है बेटा। ये देखो आप, break down, reverse break down voltage, एक बार में लिख भी सकते हैं जीनर, क्योंकि वो भी रिवर्स बायस में होती है। जब आप किसी चीज को रिवर्स बायस करते हो तो एक पर्टिकुलर वोल्टेज पर वो चीज खराब हो जाती है, इसी को हम कहते हैं ब्रेक डाउन वोल्टेज। जिस वोल्टेज पर वो खराब हो जाएगी। अच्छा मान लो आपका कोई इंस्ट्रूमेंट खराब हो गया और आप मिस्त्री के पास गए, तो मिस्त्री आपको उल्लू बनाते हैं। मिस्त्री कहते हैं इसकी तो आईसी फूक गई, आईसी बदलनी पड़ेगी, आईसी। और आईसी सुनते ही लोग डर जाते हैं, इंटीग्रेटेड सर्किट। आईसी थोड़ी महँगी भी आती है, तो हाँ लॉजिक गेट्स। तो यार आईसी बदलने के लिए वो आपसे हजार दो हजार रुपये ले ले, जबकि खराब क्या होता है सच बताऊं तो, या तो कोई एलईडी खराब हो जाती है, या कोई ट्रांजिस्टर खराब हो जाता है, या कोई डायोड खराब हो जाती है। डायोड का प्राइस है पाँच रुपये, एक डायोड पाँच रुपए की आती है अच्छी कंपनी की, लोकल एक रुपए की, अच्छी कंपनी की पाँच रुपए की। तो जनरली आपके टीवी में, रेडियो में, कंप्यूटर में डायोड फूक जाती हैं, पर वो बदलते हैं, एसी हैं, बदलते नहीं, आपसे पैसे लेते हैं। मैं तो पकड़ लेता हूँ, मुझे पता है, लेकिन जो अननोन लोग हैं उनसे तो पैसे ले लेते हैं। जैसे मेरा लैपटॉप खराब हुआ अभी, मैं गया नेहरू प्लेस, कह रहे सर आईसी खराब हो गई। मैंने कहा आईसी की फुल फॉर्म बताना। अ, ये, ये हमको नहीं पता, ये हम, हम तो उस्ताद ने बताया, आईसी उस्ताद ने सिखाया। मैंने कहा तो ये नहीं पता आईसी क्या होती है, कहीं और करवा लो जाओ, वो बाहर ही बैठे रहते हैं नेहरू प्लेस में, आप जाना। मैंने कहा भैया मैं एक इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर हूँ यार, भाई माफ़ करो, तुम्हारा ही स्टाफ है मेरा भी। जब मैंने स्टाफ बोला तो खुश हुआ, <laughs> स्टाफ, अच्छा आपने मैं स्टाफ कहा, thank you, thank you भैया। और एक कोल्ड ड्रिंक लाओ, फिर कोल्ड ड्रिंक पिलाई। कितने रुपए लगे? डेढ़ सौ रुपए लगे। पचास रुपए का सामान, सौ रुपए उसकी सर्विस के, पांच मिनट में ठीक हो गया। और पहले बिल बताया था छब्बीस हजार रुपए, छब्बीस हजार रुपए, क्योंकि देख लिया गेमिंग लैपटॉप है, महंगा सा है, ढाई लाख का लैपटॉप था वो। मैं उसमें फ्री फायर खेलता था, पबजी, तो वो खराब हो गया। पूरी पूरी रात खेलता था मैं, गर्म हो गया, खराब हो गया वो। लेकिन कितने, डेढ़ सौ रुपये लगे भाई। तो नॉलेज कर लो थोड़ी सी। फोटो डायोड क्या होता है? What is photo diode? कौन बच्चा बताएगा मुझे? What is photo diode? जल्दी बताओ, फोटो डायोड क्या होता है? कितने बच्चों ने फोटो डायोड देखा है? बच्चों एक बात सुनिए, आप कभी मॉल में गए होंगे। ओए होए सर मॉल क्या याद दिला दी सर, बंक करके जाता था सर, क्या बात है सर, पुरानी यादें आ गई। मॉल गए आप, मॉल में एस्केलेटर होते हैं, सीढ़ियां, ऑटोमेटिक सीढ़ियां। आप जैसे ही सीढ़ियों के पास खड़े हुए एक लाइट जलने लगती है, यहाँ पर एक दीवार सी बनी होती है, यहाँ पर सेंसर लगे होते हैं, तो लाइट ऐसे करती है, और जैसे ही आप उस लाइट के सामने खड़े होंगे वो एस्केलेटर अपने आप चलने शुरू कर देगा। और जो गाँव के लोग होते हैं, ताऊ वगैरह आते हैं पहली बार, तो डर, किसने चलाया इसको, भाई किसने चलाया, भाई क्या कर रहे हो भाई, वो ऑटोमेटिक चलता है। बिजली बचाने के लिए करना पड़ता है। यहाँ पर फोटो डायोड लगे होते हैं, फोटो डायोड को रिवर्स बायस में लगाते हैं। ये देखो, रिवर्स बायस का मतलब जब उसको करंट मिलेगा तो वो ऑफ हो जाएगा, और जब उसको करंट नहीं मिलेगा तो वो ऑन हो जाएगा। <laughs> लॉजिक गेट्स कहते हैं इसको। लॉजिक गेट तीन तरह के होते हैं, एंड और नोट। अब सीबीएसई वालों ने तुम्हारा तीस परसेंट सिलेबस कम करने के चक्कर में कुछ चीजें ऐसी हटा दी जो बहुत इंपॉर्टेंट थी। चारू ने आंसर दिया generate electricity through exposing light. क्या बात है। चारू है कहाँ, शकल तो दिखाओ अपनी। चारू, कैमरा तो दिख नहीं रहा आपको। तो फोटो डायोड भी एक तरह के डायोड होते हैं जो इलेक्ट्रिक एनर्जी को, सॉरी, जब इनके ऊपर लाइट पड़ती है तो ये सर्किट को अपने ऑन ऑफ कर सकते हैं, एक तरह का स्विच है। और यहाँ क्या लिखा हुआ है, A special type of PN junction device that generates current when exposed to light is known as photodiode. समझ रहे हो बात को? जब आप लिफ्ट के सामने खड़े होते हो लिफ्ट खुल जाती है, जब आप एस्केलेटर के सामने खड़े हो तो एस्केलेटर चलने लगता है। तो आप कहते हो आज तो ऐसा लग रहा अपुनी भगवान है, ऐसा लग रहा है अपुनी भगवान है भाई, मैं जहाँ जाता हूँ अपने आप चीजें चलने लगती हैं। कोई भगवान नहीं हो आप, वहाँ पर एक फोटो डायोड लगा हुआ है। जब आप उसके ऊपर पड़ने वाली लाइट के बीच में आते हो तो उसको लाइट नहीं मिलती, और चूँकि वो रिवर्स बायस में काम कर रहा है तो वो ऑन हो जाता है, और वो ऑन होते ही मोटर चलने लगता है और आपका दरवाजा खुल जाता है, एस्केलेटर चलने लगता है। तो कितने बच्चे ऐसे हैं जो मुझे फोटो डायोड का डायग्राम बनाकर भेजेंगे टेलीग्राम पर? कमेंट करिए और हाथ उठाइए इसे। चारू आप दिख नहीं रही हो लेकिन आप कमेंट बहुत कर रही हो। ये चारू को हम कैसे देख सकते हैं? चारू है कहाँ? चारू का कैमरा ऑफ है क्या? चारू अपना कैमरा ऑन कर सकती हो क्या आप बच्चे? क्योंकि आप बहुत फास्ट, अ, रिप्लाई करती हो तो मुझे अच्छा लग रहा है। अभिषेक आपने नहीं बोला कि सर मैं भेजूँगा डायग्राम, काफी सीरियस रहते हो आप। अभिषेक कुमार क्या हुआ भाई, बड़ी गंभीर रहते हो,
ऐसा
क्या हुआ, इतने सीरियस क्यों भैया?
नहीं।
कुछ तो बात है, दिल टूटा हुआ है भाई का हमारे, कोई तो बात है। कहाँ रहते हो आप अभिषेक?
पटना बिहार।
पटना। पटना पे अकेले रहते हो या परिवार के साथ रहते हो?
नहीं, फैम- अकेले रहते रूम लेकर।
ओके, तो बताइए फोटो डायोड क्या होता है? हरलीन, मम्मी से बात बाद में करनी।
What is photo diode?
Reverse bias में मतलब ये काम करता है।
क्या काम करता है?
रिवर्स।
<laughs> रिवर्स बायस से काम करता है। फोटो डायोड एक पीएन जंक्शन होता है जो करंट जनरेट करता है जब इसके ऊपर लाइट पड़ती है।
जी।
देखो देखो, आपको इतना स्मार्ट बनना पड़ेगा, सोच नहीं सकते आप। ये यहाँ पर पी है और ये एन होता है, डंडा एन होता है, ये पी होता है। ये बात कितने बच्चों को पता थी जरा बताना हाथ खड़ा करके। मेरे बताने से पहले कितनों को पता था ट्रायंगल होता है पी और डंडा होता है एन।
जी।
और जब इसके ऊपर फोटोन पड़ेंगे अभिषेक भाई, तो फोटोन पड़ने से रिवर्स बायस में जोड़ेंगे इसको।
जी।
देखो रिवर्स बायस दिखा होगा ये ऑपरेट अंडर रिवर्स बायस, तो यहाँ पर हमें जोड़नी पड़ेगी माइनस और इधर प्लस।
जी, पी वाला
तो फोटोन डलने से इसकी जो डिप्लीशन लेयर होती है उसको छोटा कर देता है और करंट फ्लो करना शुरू कर देता है रिवर्स बायस में। चारू दिख गई अब, अब दिख रही चारू। तो अभिषेक बिल्कुल डरना नहीं है, अभिषेक अपने आप को म्यूट कर लो आप, मैं चारू को अनम्यूट कर रहा हूँ। चारू अब आंसर देंगी हमें।
Yes sir.
चारू आपने कैमरा ऑफ क्यों कर रखा था बच्चे?
सर ऑन था वो बीच में ऑफ हो गया।
सो गई थी क्या बीच में? बताइए क्या क्या टॉपिक पढ़ाए मैंने, क्या क्या टॉपिक पढ़ाए हमने?
नो सर। सर, सर शुरू से बताऊँ?
हाँ शुरू से बताओ, देखते हैं आपको याद है या नहीं। लो बताओ, अब बताओ, अब बताओ, अब बताओ, अब बताओ, अब बताओ।
Sir
एक मिनट एडमिट कर लूं अंशुमन सक्सेना को बाहर। यहाँ से हमने शुरू किया था आज, कितना पढ़ा दिया मैंने आज, इतना तो मैंने आज तक कभी नहीं पढ़ा।
yes sir.
ये क्या लिखा हुआ है? Semiconductor, फिर लिखा हुआ है कंडक्टर, फिर लिखा हुआ है इंसुलेटर, फिर लिखा हुआ है semiconductor, फिर लिखा हुआ है बैंड गैप, फिर लिखा हुआ है टाइप्स ऑफ semiconductor, फिर लिखा हुआ है P type, sorry extrinsic intrinsic, फिर लिखा हुआ है पी टाइप एन टाइप, ये पी टाइप एन टाइप, फिर लिखा हुआ है पीएन जंक्शन डायोड, फिर लिखा हुआ है फॉरवर्ड रिवर्स बायस की कैरेक्टरिस्टिक, फिर लिखा हुआ है फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस में क्या डिफरेंस होता है, फिर लिखा हुआ है full wave half wave rectifier क्या होते हैं, फिर उनके डायग्राम बनाए हुए हैं, फिर उनकी वेव फॉर्म भी बताई थी कि देखो ये फुल, ये तो एसी है यहाँ पर, ये फुल वेव, ये हाफ वेव। उसके बाद हमने बताया आपको एलईडी। चलो आप एलईडी की फुल फॉर्म बताओ चारू। चारू बेटा अब कहाँ चली गई चारू? हम्म बोलो, अनम्यूट तो करो अपने आप को।
Light emitting diode.
LED की full form light emitting diode. और एलईडी क्या करती है, जब इसको हम करंट देते हैं तो इसमें से लाइट बाहर निकलती है। और डायोड जो होता है फोटो डायोड, ये इसका उल्टा होता है। फोटो डायोड को हम लाइट देते हैं तो करंट निकलता है बाहर, बात समझिए। एलईडी को हम करंट देते हैं तो लाइट बाहर निकलती है, और फोटो डायोड को हम लाइट देते हैं तो करंट बाहर निकलता है। गेटिंग? चलिए, सोलर सेल कहाँ रहती हो चारू आप?
यश व्यास ने सारे टॉपिक का नाम लिख दिया, देखिए कमेंट सेक्शन में, कितना स्मार्ट बच्चा है कि सर आपने क्या क्या पढ़ाया अब तक। वेरी गुड यश, यमुना नगर रहती है। चलिए, सोलर सेल क्या होती है? किसने बच्चों ने सोलर सेल देखी है? किसके घर पे सोलर पैनल लगा हुआ है? स्वप्निल दुबे आंसर देगा, स्मार्ट बच्चा है बहुत। Swapnil Dubey, yes.
Sir solar cell एक बेसिकली पीएन जंक्शन होती है जो कि ईएमएफ जनरेट करती है सोलर रेडिएशन की मदद से।
आपने कहीं सोलर सेल देखी है? सोलर पैनल देखा है दुबे?
हाँ सर, मेरे घर के आसपास बहुत सारे घरों में है सर। हम थोड़ा भी सेविंग द एनवायरनमेंट में शिफ्ट हो रहे हैं।
बहुत बढ़िया। कहाँ रहते हो आप दुबे?
Sir I am from Nagpur.
अच्छा, आप, आप बेसिकली तो ना महाराष्ट्रियन नहीं हो, आप यूपी के हो शायद, है ना?
हाँ सर, फादर यूपी से थे, मैं नागपुर में बॉर्न हुआ हूँ सर।
तो नागपुर का क्या फेमस है?
सर नागपुर में ऑरेंजेस।
तो यहाँ ऑरेंजेस सस्ते रहते हैं क्या बहुत?
नहीं सर, रेट सेम है बट क्वालिटी यहाँ की बहुत जबरदस्त होती है सर।
और पूरे साल मिलते हैं संतरे या कभी कभी मिलते हैं?
सर पूरे ट्वेल्व मंथ्स पूरे बुक।
चलो बहुत अच्छा, मुझे संतरे बहुत पसंद है असल में, और मैं थोड़ा जब आप बात कर रहे हो तो मेरे मुंह में पानी आ रहा है उसी बात से। चलिए अब हम, अ, मेरे ख्याल से पूजा आप आंसर देना चाह रही थी, पूजा को मैंने अनम्यूट किया है। सोलर सेल क्या होती है पूजा?
सर ये एक ऐसे पी एन जंक्शन डायोड होते हैं जिसपे जब सन की रेडिएशंस पड़ती है तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती
हम्म, ठीक है। और इसको फॉरवर्ड बायस में यूज करते हैं, रिवर्स बायस में?
है। रिवर्स बायस नहीं।
हसनत के स्कूल में लगा हुआ है सोलर, क्या बात है, वेरी गुड। मैं भी प्लान कर रहा हूँ कि सोलर पैनल लगवाऊं। आप कुछ कहना चाह रहे हो? एक बच्चा है, हाथ खड़ा किया उसने, अ, कौन बच्चा था? एकदम उसका वीडियो उठ जाता है बच्चों का। ये वीडियो कैसे बदलते हैं आपस में? जैसे एक बच्चा कोई वीडियो दिख रहा है फिर अपने आप चेंज हो जाता है। चलिए अब मैं थोड़ा सा आपको सोलर सेल के बारे में खुद बता देता हूँ। Solar cell basically is a PN junction diode which generates EMF when, ये ईएमएफ लिखा हुआ है ये, when solar radiation falls on the PN junction, it works on the same principle photovoltaic effect as the photodiode. देखो फोटोडायोड और सोलर सेल ये दोनों एक जैसे हैं, इनके ऊपर लाइट पड़ती है तो ये करंट को बाहर निकालते हैं। केवल एलईडी ऐसी है इनकी बहन जिसको हम करंट देते हैं तो लाइट बाहर निकलती है, जबकि इनके ऊपर हमें लाइट डालनी पड़ती है तो करंट बाहर निकालते हैं। समझ रहे हो बात को? समझ रहे हो? सोलर सेल और फोटोडायोड पर लाइट डालने से करंट बाहर आता है, जबकि एलईडी में लाइट देने से, करंट देने से लाइट बाहर निकलती है। ये क्या लिखा हुआ है? No external bias is applied. इसको कौन एक्सप्लेन कर सकता है? इसको चुग एक्सप्लेन करेगी।
इसको एक्सप्लेन करेगी चुग, एक बच्ची हमारी अभी दिख रही थी मुझे, गायब हो गई एकदम से। कैमरा ऑफ कर लेते हैं। अच्छा अब समझ में आया, कैमरा ऑफ कर लेते हैं बच्चे। ओ सान्या चुग, बताइए।
सर ना तो उसमें फॉरवर्ड बायस में होता है ना वो रिवर्स बायस में होता है।
सैल्यूट करता हूँ, सैल्यूट करता हूँ। क्या बढ़िया आंसर दिया है, नपा तुला एकदम, ना एक्स्ट्रा ना कुछ भी। कहाँ रहती हो सान्या? सान्या कहाँ रहती हो बेटा?
Sir Delhi.
Okay, कौन से स्कूल में पढ़ती हो?
Sir VGS.
पूरा नाम बताइए।
Venkateshwar global school.
कहाँ पर है दिल्ली में?
Rohini sector 13।
और आप भी रोहिणी में रहती हो?
No sir, Shalimar Bagh.
Okay, तो, अ, नो एक्सटर्नल बायस का मतलब आपने बताया कि इसमें ना तो फॉरवर्ड बायस्ड होता ना रिवर्स बायस्ड होता। तो जब हम सोलर सेल पर धूप डालते हैं तो इसके अंदर जो करंट आता है वो प्लस माइनस फिक्स नहीं होता, ना फॉरवर्ड बायस ना रिवर्स बायस, दोनों पोल में कुछ भी आ सकता है। तो solar cell is the future of energy. Petroleum खत्म हो रहा है, आदिबा अभी लेऊँगा आपको ऑन बोर्ड। पेट्रोलियम खत्म हो रहा है बच्चों, जो गल्फ कंट्री हैं, सऊदी अरब, कुवैत, जहाँ पर तेल निकलता है बहुत ज्यादा, उनका भी पेट्रोलियम खत्म हो रहा है। पहले सऊदी अरब कोई काम नहीं करते थे वहाँ के लोग, केवल पेट्रोलियम पर ही वो जिंदा थे। अब वो भी इंडस्ट्री लगा रहे हैं, वो भी बिजनेस कर रहे हैं, ताकि उनको पता है कि फ्यूचर में तेल खत्म होगा and we have to do some business. बात समझ रहे हो? तो पेट्रोलियम का ऑप्शन क्या है फिर? आजकल आपने सुना होगा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ रहे हैं। जैसे मेरे पास नेक्सॉन कार है, लेकिन मेरी कार जो है वो इलेक्ट्रिकल नहीं है, वो पेट्रोल पे चलती है। लेकिन आजकल नेक्सॉन का एक मॉडल आया है जो इलेक्ट्रिकल है। इलेक्ट्रिकल मतलब बैटरी, ईवी, बिल्कुल अंशराज। बैटरी को चार्ज करने के लिए क्या चाहिए? बिजली। बिजली कैसे बनती है इंडिया में? कोयले से। इंडिया में 90% बिजली कोयले से बनती है। कोयला मतलब पेट्रोलियम, मतलब धुआँ, मतलब सल्फर, मतलब कार्बन, मतलब ग्लोबल वार्मिंग, मतलब खत्म। यानी कि ऐसा हो सकता है हम बड़े-बड़े घर बना रहे हैं, हम डॉक्टर बनना चाहते हैं, इंजीनियर, अगर सोचिए ऑक्सीजन खत्म हो जाए, सोचिए आपको क्या लगता है ऑक्सीजन खत्म होने की कितनी देर तक दुनिया जिंदी रहेगी? बताइए। 2 मिनट के अंदर दुनिया ही खत्म हो जाएगी, धरती नहीं बचेगी, जल जाएगी, आग लग जाएगी धरती में, कोयला बन जाएगी धरती। अगर ऑक्सीजन खत्म हो गई धरती में आग लग जाएगी सूरज की रेडिएशन से और कोयला बन जाएगी धरती। So solar energy is the future, solar energy the future. और जब आप एसी चलाते हो या फ्रिज चलाते हो उस टाइम आप ओजोन लेयर को डिप्लीट कर रहे हो। तो अगर नेसेसरी ना हो तो फ्रिज मत चलाइए, अगर हवा चल रही हो तो बाहर चले जाओ, बालकनी में बैठ के पढ़ लो, एसी फालतू में मत चलाओ, इंडोर जनरेशन मत बनिए। जितना आप धर-, घ-, कमरों के अंदर रहोगे उतने ही आप ज्यादा बीमार पड़ोगे। कोरोना में रिच लोग ज्यादा मरे, गरीब लोग नहीं मरे।
क्यों? वायरस को कैसे पता है ये रिच है ये गरीब है, बताना। हमारे कोचिंग के आसपास बहुत सारी झुग्गियाँ हैं जो मेट्रो में काम करते हैं मजदूर। किसी को कोरोना नहीं हुआ, किसी को बुखार तक नहीं हुआ। कई सारे रिच लोग मेरे जानने वाले मारे गए। मैं खुद हॉस्पिटलाइज था, हालाँकि मैं तो इसलिए हुआ कि मैं पेपर कैंसिल करवाने के लिए धरने पे चला गया सीबीएसई ऑफिस के बाहर, वहाँ पर मुझे कोरोना हो। अब स्वप्निल दुबे कुछ कहना चाहता है, बताइए।
सर, आपने जो अभी पॉइंट बोला कि गरीब लोगों को कुछ नहीं हुआ और अमीरों को मतलब उनको बहुत क्या वो, वो हुआ।
अदीबा,
सर ये इसलिए हुआ क्योंकि जो गरीब लोग होते हैं वो इतना काम करते हैं, वो अंदर से बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो उनको कोई वायरस अफेक्ट अफेक्ट ही नहीं करता है।
ऐसा नहीं है कि नहीं करता है, असल में आपकी बात आधी सही है। जब हम सूरज की धूप में रहते हैं, आउटडोर रहते हैं, जब हम, मेरा कहने का मतलब है आउटडोर रहना है हमें, तो हम, हमारी इम्यून पावर बढ़ी रहती है उस टाइम। सूरज की धूप से विटामिन डी मिलता है हमें, सूरज की धूप से हम सोलर सेल से बिजली भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अभी तक हमारे देश में इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम बिजली बना पाएँ इतनी ज्यादा कि सारी उससे कमी पूरी हो जाए। सोलर सेल का डायग्राम भी आपको बनाकर भेजना है। ये है I V characteristic of solar cell. याद रखिए, दुनिया का अकेला ग्राफ है फिजिक्स में, मैंने एमएससी कर रखी है, एमएससी तक मैं गोल्ड मेडलिस्ट हूँ एमएससी में, कोई ग्राफ नहीं मिला मुझे जो फोर्थ क्वाड्रेंट में बनता हो। It is the only graph जो वी आई के बीच में फोर्थ क्वाड्रेंट में बनता है। अगर कल कोई आपसे पूछे कि कौन सा ग्राफ फोर्थ क्वाड्रेंट में बनता है, तो क्या बोलोगे? सोलर सेल का आईवी ग्राफ। और कोई आपसे पूछे what is open circuit voltage, तो ये होती है ओपन सर्किट वोल्टेज। कोई आपसे पूछे what is short circuit voltage, ISC, supreme court नहीं, शॉर्ट सर्किट वोल्टेज। और ये ओपन सर्किट वोल्टेज वीओसी, ये सिर्फ सोलर सेल में ही होती है और कहीं नहीं होती, सोलर सेल के अलावा कहीं नहीं होती। तो ये हमारा अब होमवर्क थोड़ा नोट कर लीजिए सब बच्चे, आज का नोट कर लो। वैसे ये भी आप देख सकते हो, नंबर वन लिखिए। एक तो आपको full wave half wave rectifier पूरा एक्सप्लेन करके भेजना अपनी हैंड राइटिंग में। ज्यादातर बच्चे होमवर्क भेज रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं सबके होमवर्क चेक करता हूँ। जो बच्चे नहीं भेजते उनका भी नाम पता है मुझे, मैंने नाम नोट कर रखे हैं। Number two, LED, solar cell, photodiode, इनको आपको डायग्राम बनाकर एक्सप्लेन करके शॉर्ट में मुझे भेजना है अपनी हैंड राइटिंग में, विदाउट देखे, देखना मत, पहले पढ़ना फिर लिखना अपने आप। अदीबा हाथ खड़ा कर रखा आपने, एक मिनट। हेलो अदीबा, कुछ कहना चाहते हो बच्चे? आपका हाथ खड़ा हुआ है।
नुपुर, नुपुर कुछ कहना चाहती है शायद।
सर ड्रिफ्ट करंट क्या होता है सर? हम पढ़े थे बट हम भूल गए।
ड्रिफ्ट करंट और डिफ्यूजन करंट दो अलग-अलग चीजें हैं। ड्रिफ्ट करंट तो कंडक्टर में होता है, देखो जब आप किसी कंडक्टर को पोटेंशियल देती हो तो शुरुआत में इलेक्ट्रॉन बहुत स्पीड से भागते हैं और जो शुरुआत का करंट होता है बहुत ज्यादा होता है, उसको ड्रिफ्ट करंट कहते हैं। आपने एक वर्ड सुना होगा drift velocity, current electricity chapter. तो जब आप पी और एन को जोड़ती हो तो जो करंट जनरेट होता है ड्रिफ्ट से शुरू का, उसको बोलते हैं ड्रिफ्ट करंट या डिफ्यूजन करंट, ठीक है। तो full wave half wave rectifier, LED, solar cell, number 3 लिखिए। एक्सट्रिंसिक, ये जरूर आएगा, extrinsic and intrinsic semiconductor, P and N, ये कैसे बनते हैं ये अच्छी तरह पढ़ लेना। सिलिकॉन में पेंटावेलेंट मिलाने से एन टाइप और सिलिकॉन में ट्राइवेलेंट मिलाने से एन, अ, पी टाइप बनते हैं। Number 4, full wave half wave हो गया, एलईडी सोलर सेल ये हो गया, एक्सट्रिंसिक, बस इतना ही काम काफी, ओनली ये तीन टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कर लेना। आपने नोट किया होगा यूट्यूब के बच्चों को नहीं बताता मैं चीजें कि ये कर लेना लास्ट में, वहां पर मैं सारे करवाता हूँ। आपको मैं तीन टॉपिक बता रहा हूँ स्पेशली, ये सब एक साथ लिखे मैंने क्योंकि ये एप्लीकेशन है। ये क्या है? एप्लीकेशन। सो, अब कोई डाउट है किसी का इस पूरे चैप्टर को पढ़ने के बाद, तो मैं अपना ये जो यहाँ पर शेयरिंग कर रहा हूँ इसको तो बंद कर देता हूँ मैं, और अब आपको मैं लेता हूँ ऑन बोर्ड पर, और कहीं आपका डाउट हो तो कहाँ भेजना है, टेलीग्राम पर भेजना है। कोई डाउट है तो बताइए। एक मिनट में सबको अनम्यूट करने की कोशिश करता हूँ। सबको अनम्यूट करने का ऑप्शन तो मुझे नहीं मिल रहा है। चलिए जिसको करना है ऐसे हाथ खड़ा कर लो, जिसका डाउट है मैं उसको अनम्यूट कर देता हूँ। किसी को हाथ खड़ा नहीं करना, किसी का डाउट ही नहीं है, इतना अच्छा पढ़ा दिया मैंने, सब कुछ समझ में आ गया। क्या बात कर रहे हो, भंगड़ा पालू, मैंने इतना अच्छा पढ़ाया कि सबको समझ में आ गया। कोई नहीं पूछेगा डाउट। आप डर रहे हो कि हम डाउट पूछेंगे तो सर हमसे उल्टा क्वेश्चन पूछेंगे। ओहो क्या टेक्निक है। एक बच्चे का डाउट आया, सूर्यांश कुमार सिंह बघेल।
सर मैं वो होमवर्क टेलीग्राम पे भेजता हूँ लेकिन आपको जाता नहीं है बार बार, सिर्फ सिंगल टिक हो रहा है।
नहीं नहीं, हम, मैं टेलीग्राम को कंप्यूटर पे एक्सेस करता हूँ तो डबल टिक नहीं होता होगा, बट मैं देख लेता हूँ आपका, आपका होमवर्क सबसे पहले देखता हूँ, क्योंकि हमारा जो टेलीग्राम है व्हाट्सएप है वो इतना ज़्यादा बिजी है कि लैप-, कोई भी फोन उसको पकड़ नहीं सकता, लैपटॉप पे चलता है वो। सन्नी, क्या हुआ सन्नी?
आपको जिसको भी डाउट पूछना है वो चैट से नहीं, वो आपको कॉल करना पड़ेगा मुझे, मैं कॉल पे समझाऊँगा। सन्नी का कॉल लेते हैं।
सर एक बार।
सन्नी आप तो पहली बार दिख रहे हो, कहाँ चले गए? कैमरा तो ऑन करो, कैमरा ऑन करो सन्नी भाई। कहाँ गया सन्नी? गायब हो गया। चलो और कोई डाउट किसी का? VI characteristic of photodiode, Swapna कह रही। अच्छा स्वप्ना बोली है, स्वप्ना क्लास में? स्वप्ना कहाँ हो आप, दिखो जरा। स्वप्ना मुझे दिख, दिखोगे कैसे आप लोग? मतलब मैं किस तरह आपको देख सकता हूँ? सब अलाउ नहीं हो रहा है सन्नी। कैमरा ऑन है सबका, जो डाउट पूछेगा कैमरा ऑफ नहीं करना उसको। चलो मैं ऐसे ही बता देता हूँ, एक वीआई कैरेक्टरिस्टिक पूछी थी आप लोगों ने, तो उसके लिए मुझे दोबारा शेयर पे जाना पड़ेगा और मैं वीआई कैरेक्टरिस्टिक को एक्सप्लेन करूँगा। वीआई कैरेक्टरिस्टिक पूछी है अंशुमन ने, अंशुमन सक्सेना। अंशुमन आप दिख रहे हो मुझे सामने? नहीं दिख रहे हो? हाँ दिख रहा है। चलो अंशुमन जरा सामने आओ, बोलो कुछ। अंशुमन अनम्यूट करो अपने आप को। क्या दिक्कत आ रही है अंशुमन? क्या बेटा? वीआई कैरेक्टरिस्टिक देखो, एक होता है फॉरवर्ड बायस्ड, एक होता है रिवर्स बायस्ड। सबको बताया था मैंने। फॉरवर्ड बायस्ड में बच्चों करंट ऐसे बढ़ता है, ऐसे ऊपर की तरफ, क्योंकि फॉरवर्ड बायस्ड में डिप्लीशन लेयर पतली होती है, तो वी और आई का जो ग्राफ बनाते हैं, वी रहता है एक्स एक्सिस पर, आई रहता है वाई एक्सिस पर हमेशा। नोट करना, वी रहता है एक्स एक्सिस पर, आई रहता है किस पर? वाई एक्सिस पर। याद रखोगे इस बात को। आई खड़ा हुआ, आई कैसे बनाते हैं हम? डंडा खड़ा हुआ। वी हम सब लेटे हुए, हम सब, हम सब, आई खड़ा हूँ, वी इधर, आई ऊपर। तो जब फॉरवर्ड बायस्ड होगा तो बच्चों क्या होगा? डिप्लीशन लेयर पतली होगी। आप पी को पी दे रहे हो, एन को एन दे रहे हो, तो डिप्लीशन लेयर पतली होने से करंट इस तरह जाएगा, इस तरह बढ़ता जाएगा। समझ रहे हो? समझ रहे हो ना? जितनी डिप्लीशन लेयर पतली होती जाएगी उतना ही करंट बढ़ता जाएगा। रिवर्स बायस में क्या होता है? रिवर्स बायस में डिप्लीशन लेयर चौड़ी होती जाती है। पहले एक हजार इलेक्ट्रॉन पार कर रहे थे, एनर्जी थी, डिप्लीशन लेयर पतली थी। अब डिप्लीशन लेयर इतनी हुई, अब आठ सौ इलेक्ट्रॉन जा पा रहे हैं, अब इतनी हुई, अब पाँच सौ जा पा रहे हैं, अब इतनी हुई तीन सौ जा पा रहे हैं, सौ जा पा रहे हैं, दस जा पा रहे हैं, पाँच जा पा रहे हैं, एक भी नहीं जा पा रहा है। इसको बोलते हैं ब्रेक डाउन वोल्टेज। क्या बोलते हैं इसको? Break down voltage. आसान है, समझते नहीं हो, दिमाग नहीं लगाते हो, प्यार नहीं करते फिजिक्स से, तो समझ में नहीं आएगी। केमिस्ट्री नहीं है ये, बायोलॉजी नहीं है, रट्टा मार लिया।
रट्टा नहीं चलता भाई साहब यहाँ पर, रट्टा नहीं चलता यहाँ पर, समझना पड़ता है, दिमाग लगाना पड़ता है। फिजिक्स से रट नहीं सकते आप इसको। बायोलॉजी रट सकते हो आप, केमिस्ट्री रट सकते हो आप, इकोनॉमिक्स रट सकते हो, हिस्ट्री रट सकते हो, फिजिक्स नहीं रट सकते आप। किसी की ताकत नहीं है दुनिया में कोई फिजिक्स रट ले। आप इलेवेंथ क्लास में याद करो, जब आप इलेवेंथ में आए थे सबसे पहले आपने क्या रटा था? Dimensions, M L square T minus two, M L T T minus two. Mummy मुझसे सुनो, M L square T minus two, M L T minus two, और जब हो गई वो पचास, खुद नहीं पता क्या बोल रहे हो। <laughs> और टीचर भी ऐसे ही हैं, टीचर कहते हैं बेटा रट लो, बेटा ये याद कर लो, समझाते ही नहीं बच्चों को। टीचरों को क्या बिगड़ रहा है, सैलरी मिल रही है उनको तो। आप गए होंगे टीचर के पास, मैम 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 इसकी डायमेंशन कैसे निकालेंगे प्लैंक कांस्टेंट की, मैम आप बहुत सुंदर लग रहे हो, मैम आपकी साड़ी बहुत अच्छी है, तो आपने सब कुछ किया, मक्खन लगाया, मैम ने कहा याद कर लो इसको, जाओ दिमाग खराब, जाओ जाओ यहाँ से, फोन पे बात करने दो मुझे, निकलो यहाँ से। आप याद कर लोगे दस बीस तीस, जब पचास हो जाएँगी आप भूल जाओगे सब कुछ, आपका ब्रेन मिक्स कर देगा उनको। और सुनिए, मैं एक बात कहता हूं हमेशा, जो कहे फिजिक्स रट लो, जो कहे फिजिक्स रट लो, तुम वहां से कट लो। आपने एक बात नोट करी? आपने नहीं करी। पेपर से पांच दिन पहले एक टीचर तुम्हें पढ़ाता है, पांच छह दिन पहले वो कहता है मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा, वो तुमसे केवल एक हजार रुपये लेता है, उसमें वो ढाई सौ रुपये का गैस पेपर भी दे देता है आपको फ्री, साढ़े सात सौ रुपये। पैसे की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ, बताऊंगा अभी, क्योंकि मैं एक घंटे पढ़ाने के दो हजार रुपये चार्ज करता हूँ अगर आप मुझसे पर्सनली पढ़ते हो तो। तो ये, ये बैच लॉन्च क्यों किया मैंने, मैं बताता हूँ। जब मैं अनअकैडमी पे था, वो मुझे कोई भी परमिशन नहीं देते थे कि आप कुछ नहीं कर सकते, ना आप जूम पे किसी को पढ़ा सकते हैं, ना आप कोई कोर्स लॉन्च कर सकते हैं, ना आप किसी को नोट्स दे सकते हैं, क्योंकि वहाँ वो था, रूल था उनका। जैसे ही मैं अनअकैडमी से अलग हुआ, एकदम मैंने सोचा कुछ करूं, और मुझे पता चला कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो फेल होने वाले हैं due to some external problems. वो नहीं फेल हो रहे थे बाहर की प्रॉब्लम की वजह से। तो मैंने बैच लॉन्च किया। आपने एक बात नोट करी, जब पांच दिन थे, आज तीन दिन बचे हैं आज के बाद, आज भी मैंने आपको पूरे दो घंटे लगाए पढ़ाने में। यही चैप्टर यूट्यूब पर मैंने एक घंटा सोलह मिनट में पढ़ाया था बच्चे, जब मुझे सब देख रहे थे। आज आप मुझे पचास बच्चे देख रहे हो, तब भी मैंने आपको दो घंटे से ज्यादा हो गए मुझे पढ़ाते हुए। फील किया दिल के अंदर कि सर कितने एफर्ट कर रहे हैं। तीन दिन पहले भी सर ऐसे पढ़ा रहे हैं जैसे एक साल बचा हो अभी। और आपने ट्यूशन भी पढ़े होंगे, क्या आपके ट्यूशन के टीचर ने भी आपको एक साल पहले या छह महीने पहले इस तरह पढ़ाया होगा? मैं आपको बात कर रहा हूँ, आपकी तारीफ कर रहा हूँ, आपको थोड़ा डांट भी रहा हूँ, आपके कैमरे ऑन करवाने के लिए कह रहा हूँ। क्यों? आप कहाँ रहते हो, कहाँ रहती हो, क्या बनना चाहती हो, क्यों क्यों क्यों? क्योंकि आप लोग डरे हुए हो, आपका डर निकालने के लिए।
आप पेरेंट्स के पास बैठ के पढ़ रहे हो इस टाइम, मुझे पता है आप एक प्रेशर में हो। I know sir कुछ बोल ना दें, सर कुछ डांट ना दें, मम्मी सुन लेगी, सर की तो आवाज भी बड़ी भारी है, मेरी बेइज्जती हो जाए। घंटा बेइज्जती, माँ बाप के सामने कोई बेइज्जती नहीं होती। ये वो हैं जिन्होंने तुम्हें पैदा किया है, ये वो हैं जिन्होंने अपनी लाइफ कुर्बान कर दी तुम्हारे लिए। भाई क्या बात कर रहे हो आप? माँ बाप का बुरा मत मानना कभी भी किसी बात का, ना इनसे कुछ छुपाना, जो बात हो बोल देना, कुछ भी हो, गलती सबसे होती है। पापा से नहीं तो मम्मी से बोल दो, मम्मी से नहीं तो पापा से बोल दो, जो फ्रेंडली हो उसको बता दो। तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड तुम्हारे पापा मम्मी और कोई नहीं है इस दुनिया में। तुम्हारे बेस्ट फ्रेंड तुम्हारे मम्मी पापा ही हैं। उनको कभी चिल्लाना मत, उनकी कभी बेकदरी मत करना, उनको कभी इस तरह मत करना कि वो कुछ है ही नहीं, उनकी उनके लिए कभी शर्म फील मत करना। कल बन गया सूर्यांश कुमार सिंह बघेल आईएएस, और इसके पापा चले गए वहां बुजुर्ग, पापा आप बाहर, मतलब मेरी पार्टी चल रही है, यहाँ मत आओ, अच्छा नहीं लगता मेरे दोस्त। <laughs> और जब तू छोटा सा था नंगा और तुझे खिलाते थे पापा गोदी में कपड़े पहनाते, तब क्या था? अभी तीन दिन में भी आप कर सकते हो, फोड़ सकते हो। जो चैप्टर में पढ़ा रहा हूं, मैं आपसे कहना चाहता हूं कि आप फील करिए कि अनुराग सर हमारे लिए अभी भी उतना ही पढ़ा रहे हैं जितना वो पहले एक साल पहले पढ़ाते। अनुराग सर हमारे लिए लाइसेंस ले लेते हैं जूम का, तीस हजार रुपए का लाइसेंस, थर्टी थाउजेंड का लाइसेंस लिया है। एक महीने का अलाउ नहीं कर रही थी जूम, एक साल का लिया है तुम्हारे लिए सिर्फ। तीस हजार पांच सौ बत्तीस रुपए का बिल हुआ है, लिया है ना, ताकि क्लास डिस्टर्ब ना हो। मैं चाहता तो बीस बीस तीस तीस मिनट में आ जाता, मजा नहीं आ रहा था उसमें पढ़ाने में। आ रहा था मजा, क्लास खत्म फिर आओ, क्या था वो? पैसे कुछ बात नहीं है, पैसों के लिए ये बैच नहीं है, ये बैच तुम्हारे लिए। अब तुम्हें रिवाइज करना है, होमवर्क करना है, और यकीन मानिए आप तीन दिन में फिजिक्स में तीस नंबर ला सकते हो। अभी भी तीन तीस नंबर ला सकते हो आप पैंतीस में से। यकीन करिए मेरा, मैं कई साल से फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ, दस साल हो गए मुझे। दो दिन में मैंने बच्चों को नाइन्टी परसेंट नंबर दिलवाए, दो दिन में। आपको तो मैंने छह दिन पढ़ाया है, दो दिन को पढ़ाने से उस बच्चे को, एक लड़का था मेरा आरिफ स्टूडेंट, महा आवारा लड़का, उसके पापा कहते थे अनुराग सर आप इसको अगर पास करवा दोगे तो मैं जो कहोगे वो कर दूंगा। रेलवे में बड़े ऑफिसर हैं, फैजान नाम है उनका, गाजियाबाद में रहते हैं, रेलवे के बड़े ऑफिसर। आरिफ लड़का, रोज लड़ाई झगड़ा, मार पिटाई, सिर फोड़ ये फोड़। आज वो लड़का कहाँ पर जॉब कर रहा है पता है आपको? इन्फोसिस कंपनी में। आप देख के हिल जाओगे क्या पर्सनैलिटी है बंदे की। इन्फोसिस में पैकेज पता कितना है? पिछहत्तर लाख का पैकेज है। वो लड़का जिसको पास होना मुश्किल। कितने दिन पढ़ाया था? दो दिन। कभी मिलवाऊंगा, वीडियो बनाकर दिखाऊंगा आपको। वो जरा शर्माता है, वीडियो में नहीं आना चाहता। पिछहत्तर लाख रुपए का पैकेज है। दो दिन पढ़ाया था। फिजिक्स में कितने नंबर आए थे यकीन करोगे? फिजिक्स में कितने नंबर आए? सत्तर में से कितने आए होंगे? सिक्सटी टू नंबर, दो दिन। सिक्सटी टू नंबर आरिफ। इन्फोसिस के लिस्ट में चले जाना, देख लेना, आरिफ कोई है नहीं वहां पर, सीनियर मैनेजर है वहां का।
दो दिन प्री बोर्ड में फेल, सेकंड प्री बोर्ड में फेल, हाफ ईयरली में फेल, सब में फेल, एकदम टॉपर। भाई अगर इंसान चाहे तो कुछ भी कर सकता है, इंसान चाहे तो कुछ भी कर सकता है। आप और देखो एक बात दिल से कह रहा हूं बच्चों, ये मेरे हाथ में पानी है, पानी दुनिया की सबसे पवित्र चीज है, ना मिले तो आदमी खत्म। इसकी कसम मैंने आप सबको पढ़ाया, अभी हमारी क्लास बची है दो तीन। आप लोग इतने इंटेलिजेंट बच्चे हो, इतने बढ़िया बच्चे हो आप सारे ही, कि मैं बता नहीं सकता। जीनियस हो आप लोग, जीनियस। तो आप लोगों की तैयारी क्यों नहीं हुई? क्योंकि आप लोगों को सही गाइडेंस नहीं मिल पाई। मुझे आप में से कोई भी बच्चा बुद्धू नहीं मिला। थोड़े से शरारती तो मिले आप लोग मुझे, थोड़े शरारती तो आप हो, वो तो आप घर पे बैठे हो, इतने सीधे शरीफ लग रहे हो, मम्मी पापा आसपास हैं और सारे इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्स आपके आसपास लगे हुए हैं, और जो जितना शांत दिखता है वो उतना ही शरारती होता है, ये बात ध्यान रखना। साइकोलॉजी कहती है जो जितना शांत दिखता है पब्लिक में वो उतना ही खतरनाक इंसान होता है, हो सकता है। आप लोग जीनियस हो, आप चाहो तो कुछ भी फोड़ सकते हो। दिखा दो अपने आसपास के लोगों को, दिखा दो अपने दोस्तों को, वो दोस्त जो ये सोच रहे हैं कि ये तो फेल होगा, ये तो नंबर कम लाएगा, ये तो प्री बोर्ड में भी लटका था, दिखा दो उनको रिजल्ट के बाद, ओ भाई ये क्या हो गया। और सुनिए, सीबीएसई हो सकता है टर्म फर्स्ट की वेटेज कम कर दे, और सीबीएसई ये भी प्लान कर रही है कि जो बच्चा फर्स्ट टर्म में अच्छा नहीं कर पाया उसको सेकंड टर्म में अगर वो अच्छा करता है तो उसका रिजल्ट अच्छा देंगे। लगा दो ताकत यार, पूरी लाइफ तो मजे करने हैं तुम्हें, लगा दो ताकत, ठीक है। चलिए, तो होमवर्क दिया है मैंने। स्वप्ना, स्वप्ना कह रही अनम्यूट कर दो। स्वप्ना है कहाँ? लेकिन हसनत भी कुछ बोलना चाहती है। हसनत बोलिए,
सर हम एक वैसे चीज आपको बोलना चाहते हैं, मैंने भी लोकल ट्यूशन ली, आपकी बेस्ट चीज ये है कि आप कभी डीमोटिवेट नहीं करते।
क्यों करेंगे डिमोटिवेट? एक बात बताओ आप, you are the future of our country भाई, आपको ही तो देश चलाना है आगे। आप लोग ही तो कल के IAS, PCS, doctor, engineer, scientist हो। आपको डिमोटिवेट करके मैं इतना बड़ा पाप नहीं कर सकता। और क्यों करूं? मुझे कोई बुद्धू बच्चा मिला ही नहीं आप में से। मैं बोल देता हूं भाई आपका ब्रेन उतना नहीं है, आप साइंस के लायक नहीं हो। आप में से एक बच्चा भी ऐसा नहीं है जो मुझे लगा हो तुम तो यार टॉपर बच्चे हो, तुम्हें तो सबसे ऊपर होना चाहिए क्लास में, तुम पीछे बैठे हो। और कोई बच्चा? Thank you, thank you Hasnat.
Thank you.
और कोई कुछ बोलना चाहता था मेरे ख्याल से? हाँ नुपुर।
सर हमको इंटरफेरेंस बिल्कुल भी नहीं समझ आया सर।
ओके, समझा देते हैं। देखिए, आप जा रही हो, आपने किसी को मारा एफ वन फोर्स से, आपकी सिस्टर ने मारा, एक गुंडा जा रहा है, आपको कुछ बोल रहा था, आपने उसको थप्पड़ मारा एफ वन फोर्स से, आपकी सिस्टर ने मारा एफ टू फोर्स से, फिर पब्लिक आ गई, उन्होंने F three, F four, F five force लगाए, तो सबका फोर्स कितना हुआ? F one plus F two plus F three plus F four, ठीक है। और सबने एक ही जगह मारा, ढिशुम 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 ढिशुम, एक जगह।
Yes sir.
कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मतलब जब सारी वेव्स की इंटेंसिटी आपस में जुड़ जाए, जब सारी वेव की इंटेंसिटी आपस में जुड़ जाए, I one plus I two plus I three plus I four, constructive interference, bright fringe बनेगी, ब्राइट फ्रिंज, चमक। अगर किसी कमरे में नुपुर चार लाइट जल रही हो, शादियों में देखा आपने, शादियों में जाती हो आप,
Yes sir.
शादी में फंक्शन में आप जाते होंगे, वहाँ पर लाइट की वो होती है बहुत ज्यादा डेकोरेशन, और जहाँ पर दुल्हन बैठती है, आपने नोट किया होगा, जहाँ दुल्हन बैठती है सज धज कर मेकअप करके, वहाँ लाइट बहुत लगाते हैं।
Yes.
क्यों भाई लाइट क्यों लगाते हैं ज्यादा वहाँ?
Yes sir, ताकि उन पे फोकस करिए सर, वो मेन पर्सन हो जाते हैं ना शादी वाले।
लाइट से ही तो दिखता है हमें। आप कितना भी मेकअप कर लो, कितनी अच्छी ड्रेस पहन लो, अंधेरे में बैठ जाओ, <laughs> अंधेरा कायम रहे, अंधेरा कायम रहे। दूल्हा कह रहा है हुजूर थोड़ा लाइट में आ जाइए, हम भी देखना चाहते हैं। अंधेरा कायम रहे किलविश सम्राट, मैं तो अंधेरे में ही बैठूँगी, मुझे अंधेरा अच्छा लगता है। तो मेकअप क्यों किया, मेकअप क्यों किया नाजनीन मोहतरमा खातून? अंधेरा कायम रहे, बकवास मत करो, तुम भी अंधेरे में आ जाओ। <laughs> हमें जो दिखता है वो अंधेरे से, लाइट से दिखता है। तो जितनी ज्यादा लाइट होगी उतना ही आपको ज्यादा दिखेगा। और सुनिए, मैं आपको इसे एक्सपेरिमेंट करके दिखा सकता हूँ, अगर आप मुझसे फिजिकली पढ़ते ऑफलाइन। एक कमरे में हम बहुत सारी लाइट जलाएँगे और पूरे कमरे में अंधेरा रहेगा, डार्क रहेगा। यकीन करोगे आप इस बात पर? एक कमरे में डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, एक कमरे में दस स्पीकर लगा दो, लाइट ही नहीं आएगी, और सॉरी आवाज ही नहीं आएगी आपको।
यस सर, कल तो बता रहे थे आप।
आप ऐसे करोगे, दस स्पीकर चल रहे हैं, क्योंकि I one minus I two minus I three minus I four आपस में जीरो कर देंगे एक दूसरे को। सारा खेल फिजिक्स का है। आप पिक्चर देखने जाते हो, आप घर पे मूवी देखते हो, घर पे मूवी देखने मजा नहीं आता उतना ज्यादा। उसी मूवी को आप टीवी के बजाय थिएटर में देखो जाकर, उसी मूवी को जो आपको बेकार लगी, आपको वो मूवी दस गुना अच्छी लगेगी। क्यों बताना, बताना क्यों?
इंटरफेरेंस।
घंटा इंटरफेरेंस, पेरेंट्स होते हैं घर पे, मजा नहीं आ रहा वहाँ, <laughs> हर जगह फिजिक्स चला रही है। <laughs> नहीं नहीं, मजाक कर रहा हूँ, इंटरफेरेंस ही होता है। थिएटर में स्पीकर जो लगे होते हैं वो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के हिसाब से लगाए जाते हैं। साउंड इंजीनियर होते हैं, एक डिग्री होती है साउंड इंजीनियरिंग की, वो भी आप कर सकती हो। आप साउंड इंजीनियर बन जाओ तो आपको सिखाया जाएगा स्पीकर कैसे लगाएं कि कम स्पीकर से ही आवाज आए। मैंने बचपन में एक मूवी देखी डायनासोर वाली, उसका नाम भूल गया मैं, जुरासिक पार्क, जब मैं छोटा था मैंने वो थिएटर में देखी। तो थिएटर में उसमें जुरासिक पार्क में जब वो, अ, डायनासोर निकल, तो एक बार मुझे लगा मेरे पीछे ही आ गया डायनासोर। मम्मी ने एक चांटा मारा, हट, डर क्यों रहा है? मम्मी पीछे कुछ था, मम्मी भी साथ थी। तो वो स्पीकर इस तरह लगाते हैं कि आपको फील होता है। आप कभी डोल्बी स्पीकर लेना लैपटॉप में, डोल्बी वाला स्पीकर, आपको कई बार फील होगा कभी आवाज इधर से आ रही, कभी इधर से, कभी इधर से, घुंघरू की आवाज आएगी इधर उधर से, घुंघरू की आवाज, कोई डांस कर रहा है अगर मधुबन में राधिका, तो घुंघरू की आवाज इधर से आएगी, तबले की आवाज कहीं से आएगी। इसको डोल्बी कहते हैं। डोल्बी एक आदमी था, साइंटिस्ट था, उसका नाम डोल्बी था। जैसे मेरा सरनेम त्यागी है, उसका सरनेम डोल्बी था। तो उसने टेक्नोलॉजी बनाई थी, ठीक है। सूर्यांश कुमार को डेढ़ जीबी की चिंता हो रही है, मुझे नंबर भेज देना भाई, रिचार्ज कर दूंगा मैं तेरा अनलिमिटेड। दो घंटे की क्लास में मेरे डेढ़ जीबी खत्म हो गए, अनुराग मास्टर मेरे पैसे वापस कर। <laughs> अगर ये बंदा सूर्यांश अपनी बंदी से बात कर रहा होता, सॉरी पेरेंट्स मैं ऐसी बात कर रहा हूँ, तो ये डेढ़ जीबी तो क्या पंद्रह जीबी भी खर्च हो जाते तो चू ना करता है। हाँ बेबी बात करो, कोई बात नहीं, <laughs> कोई बात नहीं, बहुत पैसा है मेरे पास, बहुत पैसा। फिजिक्स पढ़ते हुए इसका डेटा खत्म हो गया भाई। तो ठीक है, मिलते हैं, होमवर्क कर लेना, कल क्लास में मिलते हैं, और आज यूट्यूब पर आ जाना आप लोग, ठीक है। जान लगानी है, मेहनत करनी है, और बात बाद में करेंगे। मेरी क्लास एक्चुअल में एक और, मैं और भी बच्चों को पढ़ाता हूँ, मेरा मन नहीं कर रहा जाने का, बट हम ठीक है, ठीक है। नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम, बाय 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 बाय। और फोड़ देना, फोड़ देना, जान लगा देना, फोड़ देना भाई साहब। तीस नंबर से कम नहीं आने चाहिए किसी के, और तुम ला सकते हो। सैंपल पेपर प्रैक्टिस करो घर पर। एस एल अरोड़ा अगर है तो उसके वन मार्क के क्वेश्चन पढ़ा करो रात को सोते हुए, नींद आ जाएगी आपको। अगर नींद ना आए तो एस एल अरोड़ा खोल लो और पढ़ने लगो, नींद आ जाएगी अपने आप। अंशुमन सक्सेना, अंशुमन सक्सेना, थोड़े से खुश हो रहा करो, खुश रहा करो। लाइट की तरफ मुंह करके बैठो, उल्टा मत बैठो उससे। फॉरवर्ड बायस में बैठो, रिवर्स बायस में मत बैठो। लाइट आपके पीछे है, आप इधर को मुंह करके बैठे हो। खुश रहा करो बच्चे, खुश। लाइफ बहुत सुंदर है, you will do something big. तुम कुछ बड़ा करोगे लाइफ में, ध्यान रखना इस बात को। आईएएस बनो, आईएएस, आईएएस वाईएस बनो। क्या ऐसे दुखी दुखी रहते हो, देवदास बन के बैठे रहते हो। ठीक है, चलो बाय।